हाँ जी बच्चा लोग, वेलकम टू Doubtnut. कैसे हैं आप सब और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है? फटाफट से बता दीजिए कमेंट्स में हर बार की तरह, क्योंकि मेरे लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है कि आप सब कैसे हैं और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है। ठीक है, तो हमने अपना इससे पहले वाला चैप्टर खत्म कर दिया था। ठीक है, अब उस चैप्टर के बाद कौन से चैप्टर के बारे में हम बात करने जा रहे हैं? पहले तो मुझे कमेंट में ये बताइए कि अभी हमने कौन सा चैप्टर खत्म किया है। फटाफट से बता दीजिए कौन सा चैप्टर हमने खत्म किया है। हाँ हाँ, प्राणी जगत खत्म किया है। ठीक है, तो आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है पुष्पी पादपों की आकारिकी। ठीक है, तो चलो देखते हैं सबसे पहले कि भाई हम इस चैप्टर में क्या बात करने जा रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे भाई किसके बारे में? सबसे पहले तो हम देखेंगे परिचय, ठीक है, कि बेसिकली ये चैप्टर हमसे क्या बोलना चाहता है। फिर इसके बाद हम क्या देखेंगे, मूल के बारे में पढ़ेंगे। हम्म, फिर मूसला जड़, जकड़ा मूल तंत्र, उपस्थानिक जड़, मूल तंत्र का कार्य, मूल के क्षेत्र और मूल के रूपांतरण के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली ये सारी चीजें क्या हैं जो हमें आज अपनी क्लास में देखनी है और फटाफट से कंप्लीट करनी है। हम्म, ओके, तो चलो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले बता देती हूँ कि मैं कौन हूँ। तो मैं हूँ आपकी biology टीचर और मेरा नाम क्या है, जल्दी से बता दो किस किस को पता है मेरा नाम क्या है। हम्म, तो मेरा नाम है विजेता और आज हम अपने नए चैप्टर के बारे में बात करने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलो देखते हैं कि बेसिकली ये चैप्टर हमसे क्या बोलना चाहता है। ये अपने नाम से बहुत कुछ हमको बता रहा है। इसने कहा मेरा नाम है पुष्पी पादपों की आकारिकी। हम्म, पुष्पी पादपों की आकारिकी, ठीक है, जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT। क्या बोला हमने? MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT। ठीक है, तो ये है हमारे चैप्टर का नाम। अब हम सभी जानते हैं, जब हमने पढ़ा था पादप जगत के बारे में, ठीक है, कि पादप जगत को पांच भागों में क्या वर्गीकृत किया गया था। ठीक है, अगर हम पादप जगत की बात करते हैं तो हमने पांच भागों में इसको वर्गीकृत किया था और आखिरी हमारा क्या था, एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म था, जिसके बारे में हमने चर्चा करी थी। ठीक है, कहाँ, पादप जगत में। तो बेसिकली जो एंजियोस्पर्म्स होते हैं ये क्या होते हैं, ये होते हैं भाई आवृत बीजी। ठीक है, आवृत बीजी पादप।
ठीक है, मतलब कि भाई यहाँ पर ये जो पौधे हैं कैसे हैं? फूल वाले, पुष्प वाले। ठीक है, कैसे हैं? पुष्प वाले पौधे। ठीक है, पुष्प वाले पौधे हैं ये। चलो ठीक है, ये मान लेते हैं हम पुष्प वाले पौधे हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि हम जानते हैं कि ये क्या है, एंजियोस्पर्म है, और ये क्या होते हैं, आवृत बीजी होते हैं। जिसका मतलब है इसमें कि भाई जो बीज है वो क्या है, ढके हुए होते हैं। यहाँ पर बीज क्या है, ढके हुए होते हैं। ठीक है, तो बेसिकली इस चैप्टर में हमको करना क्या है, इस चैप्टर में हमको क्या पढ़ना है, आकारिकी पढ़नी है। ठीक है, आकारिकी पढ़नी है किनकी, ये जो पुष्प हैं, ठीक, कौन से पुष्प, बीज वाले, जिनके बीज कैसे हैं, ढके हुए हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इन बी, इन जो बीज वाले फूल हैं जिनके बीज ढके हुए हैं, इन फूलों की आकारिकी यानी कि शेप के बारे में पढ़ना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये बात करेंगे। ठीक है, अब हम सब क्या जानते हैं कि ये जो होते हैं पेड़, ये जो पादप होते हैं, इनके पास क्या होता है, इनके पास जी वास्तविक, वास्तविक क्या होती है, जड़ होती है, यानी कि मूल। ठीक है, ठीक है, फिर क्या कह सकते हैं हम, तना होता है इनके पास। लो जी, तना हो गया है। ठीक है, फिर क्या होता है तना के बाद इनके पास और क्या होता है, फल होता है। ठीक है, क्या है इनके पास, फल है। फल के बाद क्या आता है भाई, हाँ, फल के बाद इनका पत्ती आ गया, पत्तियां। ठीक, पत्तियों के बाद क्या आ जाता है, पत्तियों के बाद इनके पास आ जाएगा भाई फूल। ठीक, फूल आ गया। ठीक, तो ये सब क्या होता है, ये सब क्या है, एक वास्तविक क्या है, वास्तविक फूल में ये सारी की सारी चीजें होती हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या पढ़ना है, तो अगर हम आकारिकी की बात करते हैं, ठीक है, तो आकारिकी क्या होता है भाई, अगर हम कहाँ गया हमारा आकारिकी, अरे हाँ आकारिकी, ठीक है, तो अगर हम आकारिकी की बात करते हैं, हम्म, ये रहा, तो आकारिकी का मतलब क्या हो गया, तो सेम ही कलर आ गया यहाँ पे, ये आ जाता है। तो आकारिकी का मतलब क्या हो गया, बाह्य अध्ययन। तो यहाँ पर हम बाहर की संरचना पढ़ेंगे, एक्सटर्नल स्टडी करेंगे हम FLOWERING PLANTS के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करने जा रहे हैं भाई, ये जितनी भी चीजें हमने यहाँ लिखी हैं इनकी क्या करेंगे हम, बाह्य संरचना को देखेंगे, ठीक है, बाह्य संरचना को देखेंगे और उनका अध्ययन करेंगे। क्लियर यहाँ तक सबको? किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना? हम्म, चलो फिर ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल क्लियर रखना और फटाफट से थम्स अप दिखा दो जिन जिन बच्चों को यहाँ पर क्लियर हो गया है, ठीक है। वैसे तो उम्मीद है कि ये चीजें सबको क्लियर हो जानी चाहिए, नहीं होंगी तो फिर पिटाई लगेगी। हम्म, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई, ये जो आवृत बीजी है, यानी कि ये जो एंजियोस्पर्म है, ठीक है, ये जो आवृत बीजी है, आवृत बीजी है, ठीक है, ये जो आवृत बीजी पादप है, इनका क्या निर्माण कैसे होता है। अगर हम इनके निर्माण की बात करते हैं, ठीक, अगर हम इनके निर्माण की बात करते हैं तो भाई ये क्या, कोई भी पौधा है, कोई भी मतलब पेड़ है, वो किससे बनता है? बीज से बनता है। किससे बना? बीज, ठीक है, बीज से बनता है, यानी कि सीड, ठीक है, बीज से बनता है। हम्म, अब क्या होता है कि अगर हम इसकी आंतरिक संरचना को देखते हैं, ठीक है, किसकी? बीज की। अगर हम आंतरिक संरचना की बात करते हैं तो ये कैसी होती है? बहुत छोटी सी होती है, ठीक है, कैसी होती है? बहुत छोटी सी होती है। और ये जो छोटी सी संरचना होती है ना बीज के अंदर, इसको क्या बोलते हैं हम? भ्रूण बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं हम? भ्रूण, जिससे क्या होता है, पूरे के पूरे पौधे का निर्माण हो जाता है। एक बीज के अंदर जो छोटी सी संरचना होती है जिसको हम भ्रूण कहते हैं, उससे पूरे के पूरे पौधे का निर्माण हो जाता है। तो चलो देखते हैं भाई बीज क्या खेल खेल देता है। तो ये क्या है, हमारा बीज है, इसको अंडा मत समझ लेना, ठीक है। ये क्या है? बीज है। इस बीज के अंदर ऐसे ये छोटी सी एक संरचना है, ठीक। इस संरचना, इस संरचना का क्या नाम है, इस स्ट्रक्चर का क्या नाम है? तो जी इसका नाम क्या है? भ्रूण। ये क्या हो गया हमारा भ्रूण। अब अगर इस भ्रूण को, आजा, हाँ, अब अगर इस भ्रूण को हम बाहर लेकर आते हैं, ठीक है, क्या है, इसको बाहर लेकर आ गए हम, तो बाहर लेकर आ गए तो कैसे दिखाई देगा भाई? इस तरीके से बीज होता है, ठीक है। तो ये बीज जो होता है यहाँ पर, तो भाई यहाँ एक पार्ट होता है इसका, यहाँ एक पार्ट होता है, ये दो पार्ट में होता है, ठीक। तो ये जो दो पार्ट में होता है, तो ऊपर वाला जो पार्ट आता है बेटा, ये क्या होता है हमारा? प्रांकुर, ठीक है। ऊपर वाले पार्ट को हम बोलते हैं प्रांकुर, और जो नीचे वाला पार्ट है इसको क्या बोलते हैं हम? अरे मूलांकुर, क्या बोला? मूलांकुर। ठीक है, इसको क्या बोला हमने? प्रांकुर, और इसको क्या बोला? मूलांकुर। अब ये जो प्रांकुर होता है ये क्या होता है? जमीन से ऊपर वाला भाग होता है। ये क्या होता है? जमीन से ऊपर वाला भाग, ठीक। और ये क्या होता है? नीचे वाला भाग, ठीक है। चलो अगर हम इसकी बात कर लेते हैं, अगर हम बना के देखते हैं कि भाई ये लो, ये क्या है? ये जमीन है, ठीक है। ये क्या है? ये जमीन है। अब इस जमीन के नीचे क्या हो रहा है? इस तरीके से एक संरचना बन रही है, ठीक है। क्या बनी? संरचना बनी, ठीक है। अब इसके ऊपर क्या हो रहा है? इसके ऊपर भी एक संरचना बनेगी। भाई बीज दोनों तरफ से इक्वली काम करेगा ना, ऊपर भी और नीचे भी। हम्म, तो भाई नीचे भी ऐसा संरचना बनी और ऊपर भी संरचना बनी। अब क्या हुआ, ये जो संरचना बनी तो नीचे की संरचना तो ऐसे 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 चलो ये जड़ों में कन्वर्ट हो गई, ठीक। और जो ऊपर की संरचना थी भाई वो ऐसे बनी हुई है, ठीक है, इसमें पत्तियां निकली है इस तरीके से, ठीक। इसमें फिर फूल बन गए, लो जी फूल बन गए, इसके अंदर फूल आ गए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये वाला भाग हो गया आपका प्रांकुर और ये वाला क्या हो गया, मूलांकुर। दो पार्ट में एक बीज डिवाइड हो जाता है। हम्म ठीक है। तो चलो भाई अगर हम इसके पार्ट्स की बात करते हैं, ठीक है, तो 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 कहाँ लिखे, ये वाला जो पार्ट है ये क्या होता है भाई, प्ररोह, प्ररोह तंत्र, जिसको हमने क्या नाम दिया, शूट सिस्टम, ठीक। और जो ये वाला पार्ट होता है ये क्या है, मूल तंत्र, यानी कि रूट सिस्टम, ठीक है। सबको क्लियर? अब ये वाला पार्ट यहां से आया, ये वाला पार्ट यहां से आया। एक बार इसको फिर से समझते हैं, ठीक है, कि अगर हम आवृत बीजी पौधों की बात करते हैं, पादप की बात करते हैं, तो आवृत बीजियों के साथ साथ जितने भी पेड़ पौधे हैं किससे बनते हैं भाई, बीज से बनते हैं, यानी कि सीड से, ठीक। सीड क्या होता है, सीड के अंदर एक आंतरिक छोटी सी संरचना पाई जाती है जिसको हम भ्रूण कहते हैं। अब ये जो सीड होता है इसको हमने मिट्टी में क्या किया, मिट्टी में दबा दिया। हाँ, मिट्टी में दबा दिया, वहां क्या करेगा, ये वृद्धि करेगा, वृद्धि कैसे करेगा भाई? कि इसमें क्या है, दो पार्ट्स में आ जाएगा ये, एक तो प्रांकुर में आ जाएगा और एक मूलांकुर में आ जाएगा, ठीक है। अब प्रांकुर क्या करता है, जो जमीन से ऊपर का भाग होता है जिसमें फूल, फल, तना, पत्तियां, ये सारी चीजें आती हैं। हम्म, मूलांकुर क्या करता है, जो जमीन के नीचे का पार्ट होता है, यानी कि जो रूट होती है, ठीक है, जो जड़ होती है, जो मूल होती है, उसको बनाता है। ये क्या हो गया भाई, प्ररोह तंत्र यानी कि ऊपर का, और ये क्या हो गया, मूल तंत्र यानी कि नीचे का, ठीक है। यहाँ तक क्लियर? कोई डाउट यहाँ तक? हम्म, चलो ठीक है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक किसी को डाउट है, तो आगे बढ़ जाते हैं। चलो एक परिचय ले लेते हैं। अब जब हमने इस पौधे को यहाँ पर देख लिया है, ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या बात करेंगे यहाँ पर, सबसे पहले हम इसकी संरचना देखेंगे बाहर से, क्योंकि भाई हमें आकारिकी पढ़नी है, ठीक है, यानी कि MORPHOLOGY पढ़नी है, ठीक है, किसकी, मूल के बारे में। यहाँ पर हम किसकी बात करेंगे सबसे पहले, मूल की, क्योंकि अगर कोई पेड़ बनना शुरू होता है तो पेड़ नीचे से बनना शुरू होता है हमेशा, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि सबसे पहले फूल आते हैं, फिर पत्तियां आती हैं, फिर तना आता है, डंडे आती हैं, फिर आते हैं रूट, नहीं, पेड़ जब बनेगा तो नीचे से बनना शुरू करता है। तो सबसे पहले हम बेस पढ़ेंगे। बेस क्या है हमारा, मूल तंत्र, ठीक है। तो यहाँ पर हम संरचना पढ़ेंगे, फिर क्या पढ़ेंगे हम, इस कार्य पढ़ेंगे मूल के बारे में, ठीक है, कि मूल के क्या क्या कार्य हैं। फिर क्या पढ़ेंगे, प्रकार पढ़ेंगे कि भाई मूल के प्रकार क्या हैं, ठीक है। फिर वो रूपांतरित कैसे होते हैं, रूपांतरित, ठीक है, कैसे होते हैं, ये सारी चीजें पढ़ेंगे हम, ठीक है, क्लियर। चलो तो चैप्टर को यहाँ से फटाफट से शुरू कर देते हैं। और ये चैप्टर हमसे क्या बोल रहा है, मतलब ये लाइंस हमसे क्या बोलना चाह रहे हैं। देखो ना कितना प्यारा सा फूल है, है ना प्यारा, खूबसूरत सा एकदम। आकारिकी में क्या आ गया, बाहर उसकी फूल पत्तियां, ठीक है, ये सारी चीजें उसकी आकारिकी में तो आती है कि उसके अंदर क्या क्या है यहाँ पर बाहर, ये सब इसकी आकारिकी तो है कि ये कैसा दिख रहा है। हम्म, बाह्य संरचना। चलो, पुष्पी पादप सरल संरचना वाले सूक्ष्मदर्शी से लेकर अत्यधिक जटिल संरचना वाले बीजीय पौधे होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, बीजीय पौधे होते हैं। सरल संरचना होती है, ठीक, और जो है सरल से लेके ज्यादा टफ यानी कि जो जटिल संरचना, सरल भी हो सकती है और जटिल भी हो सकती है, दोनों तरह की हो सकती है, ठीक है। फिर पृथ्वी पर क्या होता है, अधिकांश भाग इन्हीं का होता है, ज्यादातर जो है फूल वाले पौधे पाए जाते हैं, अधिकांश भाग इनका होता है, ठीक। फिर क्या होता है, जो बीज का अंकुरण होता है यानी कि जो बीज फूटता है, उसके बाद क्या होता है, मूलांकुर जो होते हैं उससे जड़ बनती है, ठीक है, और जो प्रांकुर होते हैं उससे क्या होता है, ऊपर का जो होता है निर्माण होता है तने का, ठीक है।
ये देखो दो पार्ट में बन जाता है। ये है आपका क्या, <coughs> प्ररोह तंत्र, प्ररोह तंत्र यानी कि शूट सिस्टम, ठीक है। ये क्या है आपका मूल तंत्र, ठीक है, यानी कि क्या हो गया मूल तंत्र आपका, शूट सिस्टम, ठीक है। चलो, तो ये दो चीजें हैं कि भाई नीचे वाला हिस्सा मूलांकुर और ये ऊपर वाला हिस्सा प्रांकुर, करेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब जैसे कि हम सभी जानते हैं भाई कि जो जड़ें होती हैं वो किसका पार्ट होती हैं, मूलांकुर का होती हैं, ठीक है। जड़ें किसकी हो गई, मूलांकुर का। अगर हम जड़ की बात करते हैं हम्म, तो ये किसका भाग है, मूलांकुर, ठीक है। ये कहाँ से बनती है, मूलांकुर भाग से बनती है। और अलग-अलग पादपों में क्या होता है, ये जो जड़ होती हैं ये अलग-अलग तरीके की होती हैं, ठीक है। तो अलग-अलग पेड़ों में क्या है, जैसे फूल भी अलग-अलग तरीके के पाए जाते हैं, उनकी आकारिकी भी अलग-अलग होती है, वैसे उनके जो रूट होती है, उनकी जड़ होती है, वो भी क्या होती है, अलग-अलग प्रकार की होती है, ठीक है। ठीक है, चलो तो यहाँ पे हम क्या बात करेंगे भाई, यहाँ पर हम बात करें कि ये जो जड़ होती है ये बेसिकली दो प्रकार की होती है, अरे सॉरी तीन प्रकार की होती है, गलती हो गई। क्या है ये, तीन प्रकार की, ठीक है। तो सबसे पहली वाले की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास आती है मूसला। सबसे पहली आ गई हमारे पास मूसला जड़, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, टैप रूट, ठीक। और ये कहाँ पाई जाती है, द्विबीजपत्री जो पादप होते हैं उनमें पाई जाती है, द्विबीजपत्री पादपों में पाई जाती है, ठीक है। चलो ये क्या हो गया हमारा, मूसला जड़ हो गई है। इसके बाद क्या आती है, झकड़ा। झगड़ा नहीं करना है, हाँ, झकड़ा, झकड़ा, झकड़ा आता है उसके बाद हमारे पास झकड़ा जड़, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, फिब्रस या फाइब्रस रूट। ये किन में पाई जाती है, ये एक बीज पत्री जो पादप होते हैं उनमें पाई जाती है, ठीक है। देखो दो ही तरीके के बीज पत्री होते हैं, या तो एक बीज पत्री होंगे या द्विबीज पत्री होंगे। हम्म, तो ये एक बीज पत्री में पाई जाती है, पादपों में, ठीक है। चलो फिर तीसरा क्या आता है? तीसरा भी एक और आता है हमारे पास, जिसको हमने क्या नाम दिया? जिसको हमने नाम दिया उपास्थिक। उपस नहीं, क्या लिख रही हूं, अपस्थानिक, अप अपस्थानिक, ठीक है। अ प अ प आधा स स्थानिक, अपस्थानिक जड़, जिसको हम क्या कहते हैं? एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। जिसको क्या बोला हमने? एडवेंटिशियस रूट्स। और ये किसमें पाई जाती है? हाँ, ये दोनों तरह के पादपों में पाई जाती है, जो द्विबीजपत्री होते हैं और जो एक बीजपत्री होते हैं, ठीक है, दोनों तरीकों में, दोनों में पाई जाती है। क्लियर यहाँ तक बिल्कुल सबको? हाँ, कि भाई ये जो जड़ होती है ये किससे बनती है? मूलांकुर से। ये तीन प्रकार की होती है, मूसला जड़, झकड़ा जड़ और अपस्थानिक जड़, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं मूसला जड़ के बारे में, ठीक है। चलो मूसला जड़ देख लेते हैं। हम्म, तो मूसला जड़ को हम क्या बोलते हैं? टैप रूट बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर चलो फिर से हम एक बीज बनाते हैं, ये बीज है, इस बीज के अंदर ये एक संरचना है, ठीक है। इस संरचना का क्या नाम है भाई? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ क्या नाम है। हाँ, क्या कहते हैं इस संरचना को? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर ये बीज है तो बीज के अंदर एक छोटी सी संरचना होती है, ठीक है। क्या कहते हैं इस छोटी सी संरचना को? भ्रूण कहते हैं। क्या है ये? भ्रूण, ठीक है, करेक्ट। चलो ये भ्रूण हो गई है। अब ये जो भ्रूण है ये क्या करेगा? हमें मालूम है कि यहाँ पर एक पार्ट है, यहाँ पर एक पार्ट है, ये क्या है? प्रांकुर है, ठीक है, ये प्रांकुर है और ये क्या है? मूलांकुर। ये क्या है? मूलांकुर, ठीक है। हमें किसके बारे में बात करनी है? मूलांकुर के बारे में बात करनी है। मूलांकुर क्या है भाई? क्या बनाता है? मूल तंत्र बनाता है, है ना। इसने क्या बनाया? मूल तंत्र का निर्माण किया। इसने क्या किया? मूल तंत्र का निर्माण किया, ठीक है, यानी कि जो जमीन से नीचे वाला भाग है उसका निर्माण किया इसने, ठीक है। चलो जी मान लेते हैं। अब अगर हम एक बात करते हैं कि भाई ये क्या है? ये है भूमि, ठीक है, ये भूमि है, ठीक है। अब अगर बीज यहाँ पर बोया है हमने, यहाँ पर क्या किया है? बीज को बोया है, तो बीज क्या करेगा? बीज भाई नीचे का भी निर्माण करेगा इस तरीके से, ठीक है, है ना। और इसके साथ साथ ऊपर का भी निर्माण करेगा इस तरीके से। मान लो कि ये जड़ है, ये पेड़ जो है धीरे धीरे बनना शुरू हो रहा है ऊपर, ठीक है, तो दोनों चीजों का निर्माण कर दिया। अब क्या होता है कि अगर हम जब जड़ों की बात कर रहे हैं ना, किससे बनाए, चलो व्हाइट से बना लेते हैं। हाँ, अगर हम जड़ों की बात करते हैं, हमने जड़ों में देखा है इस तरीके से ना, ये हेयर्स लाइक स्ट्रक्चर होता है, होता है ऐसा ना जड़ों में। हम्म, तो सबसे पहली चीज कि भाई ये जो है पोर्शन, इस पोर्शन को क्या बोलोगे आप, ये जो लंबी सी लाइन बननी शुरू हुई है, इसको हम क्या बोलते हैं, प्राथमिक मूल, ठीक है, यानी कि प्राइमरी रूट, ठीक है, इसको बोला हमने प्राइमरी रूट। अब मैंने क्या कहा कि भाई इसके ऊपर ये जो लंबी लंबी इस तरीके से बाल जैसी संरचना है, हेयर्स लाइक स्ट्रक्चर है, इसको क्या बोलेंगे हम, तो भाई इसको क्या बोलते हैं अपन, इसको बोलते हैं द्वितीयक, द्वितीयक मूल, यानी कि सेकेंडरी रूट, ठीक है। चलो जी मान लिया, पहला नंबर ये हो गया, सबसे पहले ये, फिर दूसरे नंबर पे ये आ गया। हाँ, अब ये जो व्हाइट व्हाइट आपको हेयर्स दिख रहे हैं, इनके ऊपर भी छोटे छोटे स्ट्रक्चर होते हैं हेयर्स के, इस तरीके से, ठीक है, ऐसे ऐसे करके। तो ये जो छोटे छोटे स्ट्रक्चर होते हैं, इनको क्या बोलते हैं हम, हम्म, इनको बोलते हैं तृतीयक, इनको क्या बोला हमने, तृतीयक मूल, यानी कि टर्शरी रूट, ठीक है, क्लियर सबको। ये हो गया अपना तीसरा नंबर। तो इसमें जो नीचे का पार्ट होता है, इसमें तीन चीजें आती हैं, प्राथमिक मूल, द्वितीयक मूल और तृतीयक मूल, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, करेक्ट, बिल्कुल। चलो ठीक है, अब बात करते हैं कि भाई ये जो नीचे का पूरा पोर्शन होता है, नीचे का ये जो पूरा पोर्शन है, ये क्या कहलाता है, मूसला मूल कहलाता है, ठीक है, या फिर जड़, ठीक है, ये क्या कहलाएगा, मूसला मूल या फिर जड़ कहलाएगा ये पूरा। क्लियर यहां तक सबको, है ना, सबको समझ में आ गया? तो फटाफट से थम्स अप दिखा दो बिना किसी देरी के, फटाफट से दिखा दो। चलो आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं थोड़ा सा। हाँ चलो क्या देखते हैं कि लाइन हमसे क्या बोलना चाह रही है, बेचारी इतना परेशान हो के बुला रही है हमको। तो ये कह रही है कि भाई इस प्रकार की जड़ों में मूलांकर से जड़ें बनती हैं, ठीक है, इस प्रकार की जड़ों में मूलांकर से जड़ें बनती हैं, हम जानते हैं। हम्म, चलो, जो वृद्धि करके, उफ कर्क लिखा गया, वृद्धि करके अनेक द्वितीयक व तृतीयक जड़ों को बनाती है। यानी कि जो प्राथमिक जड़ है, जो प्राइमरी रूट है, वो क्या करेगा? वो वृद्धि करेगा और क्या बनाएगा? द्वितीयक और तृतीयक जड़ बनाएगा। हम्म, हमने बात करी थी ये प्राइमरी है, इसके ऊपर इस तरीके से जड़ें निकलेंगी, ये द्वितीयक है, ठीक, इसके ऊपर भी इस तरीके से ऐसे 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 हैं, ये क्या है? तृतीयक है, ठीक है। ये मूल तने के आधार से निकलती है, इन्हें झकड़ा मूल कहते हैं। अरे झकड़ा मूल कहाँ से आ गया? तो मस, मसला था, ओहो, ठीक है, तो यहाँ पे झकड़ा मूल नहीं आएगा, ये झकड़ा मूल कैसे लिखा गया? ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा? मूसला जड़। ये क्या होती है? मूसला जड़ होती है, इन्हें मूसला जड़ कहते हैं, ठीक है, इन्हें क्या बोलते हैं? मूसला जड़ बोलते हैं। इस लाइन को काट दो यहाँ पर, ठीक है, ओके। चलो, तो उदाहरण क्या है भाई हमारा? हमने क्या बोला था? द्विबीजपत्री जो होते हैं पादप, वो जैसे कि आम है, नीम है, टमाटर है और सरसों है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास दूसरा क्या आता है? झकड़ा जड़ आता है, ठीक है। यहाँ पे आएगा झकड़ा, झकड़ा जड़, ठीक है, हम झकड़ा जड़ की बात करेंगे अब। तो फिर से अब क्या करेंगे हम? फिर से बीज बनाएंगे, ठीक। तो ये जो झकड़ा जड़ है ये क्या होता है भाई? यहाँ पर ये प्राथमिक मूल का निर्माण करती है, ठीक है। क्या करती है ये? प्राथमिक मूल का निर्माण, ठीक है। कब करती है प्राथमिक मूल का निर्माण? जब प्रारंभिक जड़ जो होती है, जब प्रारंभिक जड़ बन रही होती है, ठीक है, जब प्रारंभिक जड़ बन रही होती है तब प्राथमिक मूल का निर्माण होता है, ठीक है। चलो यहां तक क्लियर? हाँ चलो जी ठीक है। चलो यहाँ पर अब एक डायग्राम से समझते हैं कि ये हमारी भूमि है, नीचे ये क्या है? ये भाई हमारी प्राथमिक मूल है, ये क्या है? प्राथमिक मूल, ठीक है। अब इसकी जो प्राथमिक मूल होती है, ये जो प्राथमिक मूल है, ठीक है, ये जो प्राथमिक मूल है इसकी क्या होती है, जो आयु होती है वो कैसी होती है? इसकी आयु अल्प होती है, मतलब कम होती है।
अल्प होती है, ठीक है। तो इसकी आयु क्या होती है? अल्प आयु होती है। चलो ठीक है, मान लेते हैं कि इसकी आयु क्या है? अल्प है, ठीक है। जब ये क्या करेगा भाई कि जब इसकी जो आयु अल्प है, हमने क्या बोला, जब ये क्या होंगी? नष्ट हो जाएंगी। क्या ये जो प्राथमिक मूल है ये जब नष्ट हो जाएंगी, क्यों? क्योंकि भाई हमने क्या बोला कि अल्प आयु है तो मतलब ये ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रहेंगी, तो इसका मतलब ये क्या होंगी? नष्ट हो जाएंगी। नष्ट होंगी तो यहाँ पर क्या होगा? नई जड़ें बनेंगी इस तरीके से, ठीक है। क्या बनेगा फिर? नई जड़ें बनती हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं? जो नई जड़ें बनती हैं नष्ट होने के बाद जब नई जड़ बनती है उन्हें क्या बोलते हैं हम? झकड़ा, ठीक है, झकड़ा जड़। पुरानी वाली क्या है भाई? पुरानी वाली हमें मालूम है कि झकड़ा जड़ जो होती है, नहीं, ये जो प्राथमिक मूल होती है इनकी आयु कम होती है, कम होती है तो ये बनती है बिगड़ती है, बनती है बिगड़ती है, ठीक है। तो पहली वाली के बाद जब ये दूसरी बनती है तो उसको क्या बोलेंगे हम? जो नई जड़ बनी है झकड़ा जड़, ठीक है, क्लियर ये? चलो पहली वाली को नहीं बोलेंगे, उसके नष्ट होने के बाद जो दूसरी बनेगी उसको बोलेंगे। चलो देख लेते हैं। एक बीजपत्री पौधों में प्राथमिक मूल अल्पायु होते हैं, ठीक है, अल्प आयु होते हैं और इसके स्थान पर अनेक मूल निकल जाती हैं, ठीक है। पहले ये बनी, ठीक है, अब क्या हो गई? ये नष्ट हो गई। अब जब ये नष्ट हो गई तो यहीं पे क्या हुआ, दूसरी खूब सारी खूब सारी खूब सारी यहाँ पर रूट्स बन गई। तो ये जो बनी ये क्या कहलाई? झकड़ा, झकड़ा जड़, ठीक है। ये मूल ताने नहीं है भाई, तने के आधार से निकलती है, इन्हें झकड़ा मूल तंत्र कहते हैं। यहाँ पे आनी थी ये लाइन, वहां लिख दी गलती से। हाँ चलो, उदाहरण क्या है इसका? क्या बताया था? एक बीजपत्री पादप, ठीक है। कौन से हैं? गेहूं, बाजरा, मक्का और ज्वार, ठीक। तो हमने दो यहाँ पे क्या मूल, ये जो है अपना मूल तंत्र दो कवर किए हमने, हम्म, टैप रूट और दूसरा ये क्या है? फाइब्रस। इसके बाद एक और आता है, ठीक है, अपस्थानिक। तो अगर हम अपस्थानिक की बात करते हैं, क्या बात है? अपस्थानिक जड़, यानी कि एडवेंटिशियस रूट की बात करते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें क्या होता है भाई, आ, हाँ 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 हाँ, चलो यहाँ बना लेते हैं। ये जमीन है, ठीक है, जमीन है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जमीन के ऊपर यहाँ पर आ, कौन सा कलर, चलो ग्रीन उठा, नहीं ग्रीन भी नहीं, येलो उठाते हैं। इस तरीके से ये तना बना, ठीक है, बहुत अच्छा सा तना बन गया है यहाँ पर ये, ठीक है, तना बन गया। अब तना बन गया, क्या हुआ, तने के बाद यहाँ इसमें पत्तियां भी आ गई, यहाँ पे हम बनाएंगे पत्तियां। लो भाई, इस तरीके से ये बहुत अच्छा सा पेड़ बन गया है, बहुत घना सा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, रूट्स इसकी नीचे होंगी, ठीक, ये क्या है, इसकी रूट्स है, ठीक है, इसकी जड़ें हैं। हम्म, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जब ये तना बना, ये क्या बना, तना बना, ठीक है, उससे क्या बन गया, ये वृक्ष बन गया भाई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर हम यहाँ पर बरगद का एग्जाम्पल लेते हैं, इसको हम कहते हैं कि चलो ये बरगद है, हम्म, यहाँ पर हम बरगद के बारे में बात करते हैं। बरगद क्या है, इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, बरगद हो गई, बरगद है, घास है, ठीक है, और क्या है, शकरकंद, शकरकंद, शकरकंदी, हाँ शकरकंदी, ठीक है, शकरकंदी, हाँ जो भी वो होता है, मैं भूल गई हूँ नाम, ठीक है, वो है, तो वो किसका एग्जाम्पल है, वो इसी के एग्जाम्पल है। हाँ, तो अगर हम बरगद को लेके चलते हैं तो बरगद के पेड़ में आपने देखा होगा कि यहाँ से इस तरीके से रूट्स निकली हुई होती हैं, है ना, यहाँ ऐसे रूट्स निकली हुई होती है, देखिए जो जमीन को टच कर जाती हैं, उसमें पकड़ के बच्चे झूलते भी हैं, और कभी-कभी बहुत मोटी होती हैं कि भाई वो खूब मोटी मोटी इकट्ठी हो जाती है और मतलब ब्रेक नहीं होती हैं। हम्म, तो अगर हम बरगद का एग्जाम्पल लेते हैं तो यहाँ पर जो जड़ होती है ना, वो जड़ जो होती है वो कैस, वो कैसी होती है भाई, वो मूलांकुर से नहीं बनती है। ये जड़ जो है मूलांकुर से नहीं बनेगी, मूलांकुर से नहीं बनती है, ठीक है, मूलांकुर से नहीं बनती है। जबकि किससे बनती है ये जड़, ये जड़ बनती है भाई यहाँ पर प्रांकुर से, प्रांकुर से बनती है, ठीक है, यानी कि क्योंकि ऊपर होती है। जब यहाँ पर क्या होता है, तना बनता है, पत्तियां बनती हैं, टहनियां बनती हैं, तो उसके साथ साथ यहाँ पर ये एक्टिव हो जाता है बहुत ज्यादा, और यहीं पे क्या होता है भाई, रूट्स यानी कि जड़ों का निर्माण भी यहीं से हो जाता है। हम्म, यहाँ से नहीं होता है, यहीं से होता है, ऊपर वाला पार्ट जो होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये जो जड़ होती है मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के अन्य भाग जड़ तना पत्ती से प्रवर्धित होते हैं, ठीक। इनमें प्राथमिक मूल का अभाव होता है, इसमें प्राथमिक मूल नहीं पाई जाती है, जैसे बाजरा, ज्वार, घास और बरगद, ठीक है। तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए। हम्म, चलो ठीक है।
अब आता है भाई मूल तंत्र के काम क्या होते हैं। भाई मूल क्या होता है, ये जड़ें क्या होती हैं, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, मतलब हमारे लिए मतलब पेड़ों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये नहीं होंगी तो पेड़ कैसे जिंदा रहेगा, है ना। तो इनका बेसिक काम क्या होता है भाई, पानी तथा खनिज लवण का अवशोषण करना, उसको एब्जॉर्ब करना, खाना। भाई ये जो जड़ होती है इसी से तो जो पानी और खनिज होता है ये जड़ों की वजह से तो पेड़ों में पहुंचता है, है ना। ये मिट्टी को जकड़े रखती है, अगर ये मिट्टी को पकड़ के नहीं रखेंगे तो क्या होगा, हम्म, पेड़ तो वैसे टूट जाएगा, है ना। खाद्य पदार्थों का संच-, संचय करना, ठीक है, जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनको क्या करती हैं, संचय करती हैं पेड़ में, है ना। चलो ये तो इसका मूल का कार्य हो गया। इसके बाद आता है मूल के क्षेत्र, ठीक है। तो चलो फटाफट से क्या करते हैं, एक मूल बना लेते हैं। हम्म, तो अगर हम मूल बनाते हैं तो सबसे नीचे इस तरीके से एक कैप जैसी स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। यहाँ पर एक कैप जैसी स्ट्रक्चर होती है जिसको क्या नाम दिया जाता है, मूल गोप, ठीक है। इनके जो कार्य होते हैं वो भी साथ साथ सुनते चलो। ये जो मूल गोप होती है ये क्या होती है, ये अच्छा ठीक है, काम बाद में बताऊंगी, पहले समझ लेते हैं। चलो हम्म चलो इसके ऊपर एक और भाग पाया जाता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसमें बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं। ये सिक्स मत समझ लेना, ये क्या है, कोशिकाएं हैं। इसमें क्या होती है, बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं। हम्म इसको क्या नाम दिया हमने, विभ्यज्योतक, विभ्य, विभ्य विभज्योतक क्षेत्र, ठीक है। या फिर जिस इसको क्या बोलते हैं, रूट कैप बोलते हैं, या फिर, और इसको क्या बोला हमने, मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक रीजन, ठीक है। चलो ठीक है, मेरिस्टेमेटिक रीजन हो गया विभज्योतक क्षेत्र, और आ, मूल गोप क्या हो गया, रूट कैप, ठीक। अब इसके ऊपर एक और संरचना पाई जाती है, वो इससे बड़ा पार्ट होता है, इस तरीके से वो इससे बड़ा पार्ट होता है, ठीक है। यहाँ क्या होता है, यहाँ पर भी भाई खूब सारी सेल्स पाई जाती हैं, और ये जो बड़ा सा क्षेत्र होता है इसको क्या नाम दिया जाता है इस क्षेत्र को, दीर्घी। दीर्घी मतलब बड़ा, दीर्घी, दीर्घी क्या करण, दीर्घीकरण क्षेत्र, जिसको क्या बोलते हैं भाई, इलोंगेटेड रीजन, ठीक है। ये क्या हो गया, इलोंगेटेड रीजन। अब इसके ऊपर एक और गोल सा शेप आता है, हम्म ऐसे करके ऐसे करके एक आता है इसमें शेप, ठीक है। ये जो होता है ये क्या कहलाता है, परिपक्व क्षेत्र कहलाता है ये, परिपक्व क्षेत्र, यानी कि क्या कहलाएगा ये, मैचुरेशन रीजन, ठीक है। अब इसके साथ साथ भाई क्या होता है, यहां पर छोटे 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 ऐसे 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 स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक। ये जो स्ट्रक्चर होते हैं ये क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं मूल रोम। क्या कहलाएंगे, मूल रोम, यानी कि रूट हेयर्स, मूल रोम यानी कि रूट हेयर्स, ठीक है। तो ये क्या हो गया, बेसिकली एक रूट का पार्ट हो गया। हम्म, क्लियर है ना ये? चलो अब एक बार फटाफट से समझ लेते हैं कि भाई ये सब जो हमने यहाँ पे काम धाम किया है ये क्या है। तो भाई अगर हम मूल कोप की बात करते हैं तो ये जो मूल कोप होता है ना, यहाँ पर क्या होता है, कुछ देखो इसको चल लास्ट में समझते हैं, पहले ये समझो हमने क्या बात करी। ये जो विभ्यज्योतक क्षेत्र है, ठीक है, यहाँ क्या होती है, ये जो कोशिकाएं हैं, ठीक है, यानी कि ये जो सेल हैं ये बहुत सक्रिय होती हैं, यानी कि एक्टिव होती हैं। ये क्या करती हैं, एक्टिव होती हैं, ये क्या करती हैं, लगातार डिवाइड होती रहती हैं, मतलब विभाजन करती रहती हैं, कंटिन्यूअसली डिवाइड होंगी, कंटिन्यूअसली डिवाइड होंगी और विभाजन करती रहेंगी, ठीक है। यहाँ पे ये होता है, बहुत सारी सेल बन जाती हैं यहाँ पर, क्या बनती है, बहुत सारी, ठीक। यहाँ क्या होता है, बहुत सारी सेल बन जाती हैं इसके अंदर, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक, उसके अंदर बहुत सारी सेल बन गई। और फिर क्या करती हैं, यहाँ जब सेल बनती हैं तो ये जो दीर्घीकरण क्षेत्र है इसकी तरफ बढ़ने लग जाती हैं, इसकी तरफ ये सेल्स क्या करती हैं, बढ़ने लग जाती हैं, ठीक है, इसकी तरफ बढ़ने लग जाती हैं। अब यहाँ जब बढ़ने लग जाती हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसकी वजह से जो पेड़, जो इसकी जो लंबाई है, लंबाई बढ़ती है जब ये सेल्स ऊपर की तरफ बढ़ती हैं तो, ठीक है। तो ये क्या करता है बेसिकली, जो दीर्घीकरण क्षेत्र होता है ये किसी जड़ की लंबाई होती है, ठीक है, इसी की वजह से होती है जड़ की लंबाई, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, यहाँ कोशिकाएं आती हैं और इसकी जो लंबाई है वो बढ़ाती हैं। यहाँ से कोशिकाएं बढ़कर यहाँ पहुंची, यहाँ पर ये ऊपर ऊपर की तरफ जाती रहती हैं फिर, और क्या करती हैं, लंबाई बढ़ाती रहती हैं इसकी, ठीक है, ओके। अब क्या होता है, जब यहाँ सेल पहुंच जाती हैं तो फिर क्या होती है, यहाँ पहुंचते पहुंचते परिपक्व हो जाती हैं, यानी कि मैच्योर हो जाती हैं सेल, ठीक है, उस जड़ें, है ना, क्योंकि देखा होगा जो जड़, जो जड़ होती है ना, वो जो नीचे की तरफ होती है वो थोड़ी मुलायम और कच्ची होती है, पर वही जड़ थोड़ी ऊपर की ओर होती है ना, जमीन की ओर ऊपर की तरफ जाएंगे तो वो क्या होती है, थोड़ी हार्ड होती जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहां वो क्या हो रही है, परिपक्व हो जाती है। हम्म, और इसके ऊपर क्या होता है, ये छोटे छोटे मूल रोम मौजूद होते हैं। यही जो मूल रोम होते हैं क्या करते हैं, ये पानी को और जो खनिज पदार्थ होता है उसको क्या करते हैं, अपने अंदर अवशोषित कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारे पास आता है भाई मूल गोप। ये मूल गोप क्या है? तो अगर हम इस मूल गोप की बात करते हैं तो जब यहाँ पर ये सेल्स बन रही हैं तो ये सेल्स हमने क्या बोला, यहाँ जा रही हैं। तो भाई जब वहाँ जा रही हैं तो हो सक, फिर ऐसा भी तो होगा कि कुछ नीचे भी आएँगी, है ना, नीचे भी तो आएँगी। यहाँ पर ये सेल जो है नीचे की तरफ भी आएँगी, है ना। अब अगर सोचो कि ये वाला पोर्शन, ठीक है, हम्म, हम्म, सोचो कि अगर ये वाला जो पोर्शन है अपना मूल गोप जो है ये यहाँ पर ना हो तो ये जो विभ्यज्योतक क्षेत्र है ये क्या होगा, डायरेक्ट मिट्टी के कांटेक्ट में आ जाएगा, है ना। अब जब मिट्टी के कांटेक्ट में आएगा तो सोचो कि इसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, हम्म, ये क्या होगा, मिट्टी के कांटेक्ट में आ जाएगा तो इसके ऊपर डायरेक्ट प्रेशर पड़ेगा तो क्या होगा, इसको नुकसान पहुंचेगा। अब नुकसान पहुंचेगा तो ये जल्दी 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 कैसे कैसे खुद को डिवाइड करेगा, कैसे कैसे ये मूल की लंबाई बढ़ाएगा, है ना। तो इसीलिए ये जो मूल गोप होती है ये क्या करती है, इसकी सुरक्षा करती है। किसकी, जड़ की, ठीक है। तो बेसिकली ये इसका सारा काम है। <coughs> चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो मूल के क्षेत्र <laughs> हमने ना ये बात कर ली है सारी, है ना। क्या बात कर ली है कि भाई रूट कैप के बारे में मूल गोप हमने सबसे पहले पढ़ लिया, कोशिका विभाजन सेल डिवीजन रीजन जहाँ पर हमने विभज्योतक के बारे में बात करी, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक के बारे में बात करी, ठीक है। फिर हमने दीर्घ दीर्घीकरण क्षेत्र के बारे में बात करी, ठीक है, यानी कि एलोंगेटेड रीजन, ठीक है, इसके बारे में बात करी हमने। फिर हमने परिपक्वन क्षेत्र के बारे में बात करी जहाँ पे जड़ क्या होती है, मैच्योर हो जाती है। तो बेसिकली ये सारी चीजें हम इसमें पढ़ चुके हैं और मैंने एक एक चीज आपको डिफाइन भी कर दी है यहाँ पे किसका क्या काम है। हम्म तो भाई मूल के शीर्ष पर एक टोपी समान संरचना पाई जाती है जिसे मूल गोप कहते हैं। ये मूल के वृद्धि क्षेत्र को सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक। मूल गोप के ठीक ऊपर विभ्यज्योति की कोशिकाओं का एक क्षेत्र होता है जिसके बारे में हमने बात करी। ये रहा विभ्यज्योतिक, इतना सा होता है सिर्फ ये एरिया, ठीक है। ये कुछ मिलीमीटर लंबा होता है। इस क्षेत्र की कोशिकाएँ बार बार विभाजित होती रहती हैं तथा नई कोशिकाएँ बनती रहती हैं। ये हमने बात कर ली है। कोशिका विभाजन क्षेत्र के ऊपर दो से सात सेंटीमीटर लंबा क्षेत्र दीर्घीकरण क्षेत्र कहलाता है, ठीक है, जिसकी कोशिकाएँ मूल की लंबाई में क्या करती हैं, वृद्धि करने का काम करती हैं, ठीक। परिपक्वन क्षेत्र में क्या होता है, इस क्षेत्र में मूल रोम पाए जाते हैं। इसकी कोशिकाएँ परिपक्वन व विभेदीकरण द्वारा ऊतक बनाती है, ठीक है ना।
मूल रोम क्या काम करता है? जल और खनिज लवणों को अवशोषित करता है, अवशोषण करता है। मैंने बता दिया था कि जो मूल रोम होते हैं क्या काम करते हैं भाई, ये पानी और खाने की जो चीजें होती है उसको एब्जॉर्ब करते हैं। हम्म? फिर इसके पास आता है भाई हमारा मूल के रूपांतरण, ठीक है। तो मूल के रूपांतरण में सबसे पहले क्या आता है भाई, खाद्य संग्रह हेतु रूपांतरण, यानी कि जो हम खाने का सामान क्या करते हैं, संग्रह करते हैं, ठीक है। तो कुछ पादपों में जड़ खाद्य पदार्थों का संग्रह कर मांसल हो जाती है, जैसे कि गाजर, शलगम और शकरकंदी, ठीक है ना। दूसरा आता है श्वसन हेतु, यानी कि सांस लेने के लिए, ठीक है, रूपांतरण करना, बदल जाना मतलब। दलदलीय व क्षारीय भूमि में उगने वाले पादपों की जड़ें वृद्धि कर भूमि के ऊपर आ जाती हैं। भाई नीचे रहेंगी तो ऑब्वियस सी बात है उनको सांस कैसे मिलेगी, है ना। इन्हें न्यूमेटोफोर मूल भी कहते हैं। ये श्वसन में सहायक होती हैं, इन्हें श्वसन मूल भी कहते हैं। उदाहरण के लिए राइजोपस, ये इसका एग्जाम्पल हो गया है, ठीक। इसके बाद हमारे पास आता है भाई सहारा प्रदान करने हेतु रूपांतरण, मतलब किसी पेड़ को सहारा दे रहे हैं इसलिए वो बदल गई हैं। जैसे कि कुछ पादपों में क्या होता है, वायवीय शाखाओं से निकलकर लटक जा, ठीक है, लटक जाती हैं तथा भूमि में प्रवेश कर वृक्ष को क्या करती है, सहारा देती हैं। हम्म? इन्हें अवस्तंभ मूल भी कहते हैं, जैसे कि बरगद, जैसे कि बरगद। हम्म? उसमें मैंने क्या बताया, रूट्स क्या होती हैं, ऊपर होती हैं और पेड़ को सहारा देती हैं। कुछ पादपों में पर्ण संधियों व तने के आधार से जड़ें निकलकर पादप को सहारा प्रदान करती हैं, जैसे कि मक्का, बाजरा, गन्ना, केवड़ा आदि, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं, हम्म, और देखते हैं तने को। तो भाई हमने क्या बोला था कि एक जो बीज होता है, ये क्या है, बीज, इसके अंदर ये क्या होता है, भ्रूण होता है, ठीक, भ्रूण। ऊपर वाला भाग क्या होता है, ऊपर वाला प्रांकुर, और नीचे वाला क्या होता है, मूलांकुर, ठीक है, ऊपर वाला प्रांकुर और नीचे वाला मूलांकुर। फिर हमने बोला था कि भाई इससे पेड़ बनता है इस तरीके से, ठीक, ऐसे, ठीक है। तो हमने क्या बोला अभी यहाँ पीछे क्या बात करी, ऊपर वाला प्ररोह है, नीचे वाला मूल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब हम इस तने की बात कर रहे हैं, हम इस तने की बात कर रहे हैं, तो इस तने पे क्या होता है, बाकी की सारी चीजें इस तने के ऊपर जुड़ी हुई होती हैं, जैसे कि पत्तियां हो गई, टहनियां हो गई, ठीक है, फूल हो गए, और क्या होता है, हाँ, फल हो गए। तो ये सब किस पे है, तने के ऊपर होता है, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब अगर हम इस तने की बात करते हैं तो तने में क्या है भाई, चलो एक डायग्राम बना के देख लेते हैं।
एक डायग्राम बना के देखते हैं, ठीक है। ये क्या है? हमारी भूमि है, ठीक। अब इस भूमि के नीचे क्या बोला हमने? मूल तंत्र होता है, ठीक है। ये लो भाई, इसके अंदर ये क्या है? मूल है, यानी हमारी जड़ें हैं। हमारे से मतलब पेड़ की जड़ें, हमारी जड़ें नहीं समझ लेना, ठीक है। चलो आप कौन सा कलर उठाते हैं? चलो डार्क ग्रीन उठाते हैं। अब ये क्या है? ये इस तरीके से ये क्या है? ये हमारा तना है, ठीक है। क्या है ये? तना है। अब ये क्या हो गया भाई? हमारे तने की संरचना। ये क्या है? तना है हमारा। चलो इसको हम नंबर वन दे देते हैं, ठीक है, तना है, चलो मान लेते हैं। अब इसके अंदर क्या होता है? इस तरीके से, इस तरीके से क्या मौजूद होते हैं? एक संरचना मौजूद होती है इस प्रकार से, ठीक है। और इस संरचना को क्या कहते हैं? इस संरचना को हम कहते हैं पर्व संधि, ठीक है। क्या बोला हमने इनको? नंबर दो क्या हो गया? पर्व संधि। इसको हमने नंबर टू दे दिया। ये क्या हो गया? पर्व संधि। अब इनके जो बीच की जगह है ये भी पर्व संधि है, ठीक है, ये भी, ये भी, ये भी। अब इनके जो ये बीच की जगह हो गई, ये जो बीच की जगह दिखाई दे रही है, इनके मध्य की जगह, ये क्या कहलाती है भाई? ये कहलाएगी हमारी क्या? पर्व, ठीक है। ये क्या कहलाएगी? पर्व, यानी कि इनर नोड, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं हम? पोरिया भी बोलते हैं, पोरिया। अभी जो पर्व संधि होती है इसको क्या बोलते हैं? नोड बोलते हैं, ठीक है। तने को क्या बोलते हैं? स्टेम बोलते हैं। चलो ये भी ठीक है। अब, अब क्या होता है भाई? अब यहाँ पर ये जो तना है, ठीक है, यहाँ पर ये जो तना है, यहाँ पर क्या होता है? इसके ऊपर छोटी छोटी सी कलिकाएं ऐसे मौजूद होती हैं दोनों साइड, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके कलिकाएं पूरे क्या है तने में मौजूद होती हैं। ये कलिकाएं क्या कहलाती हैं? ये क्या होती है? कलिका होती हैं, ठीक है। इन्हें हम क्या कहते हैं? कक्षीय, ठीक है। इन्हें क्या बोला हमने? कक्षीय बोला। चलो ठीक है, इनको हमने कक्षीय बोल दिया है। अब क्या होता है भाई? अब यहाँ पर एक और संरचना होती है। हाँ, ये क्या था? नंबर दो, ये नंबर तीन, ये नंबर चार, ठीक है। अब यहाँ पर एक और संरचना होती है, कौन सा कलर उठाएं? हम्म, कि भाई सबसे ऊपर यहाँ टॉप पे भी होती है एक कलिका, ये जो टॉप पे है इसको क्या बोला हमने? जो टॉप पे कलिका होती है शीर्ष शीर्षस्थ कलिका, ठीक है, ये क्या हो गया? नंबर पांच हो गया, ठीक है। नंबर वन हमने किसको दिया? तने को। नंबर टू पर्व संधि, फिर संधि, फिर कलिका को, जो कक्षीय कलिका, फिर शीर्षस्थ कलिका, ठीक है। तो ये इसके पार्ट हो गए। उसके बाद क्या होता है, ये जो ऊपर वाली शीर्षस्थ कलिका होती है ये बहुत एक्टिव होती है, ठीक है, ये सक्रिय होती है और क्या करती है ये, क्या बोलते हैं इसको, लंबाई बढ़ाने का काम करती है। कैसे? क्योंकि यहाँ पर क्या है, कोशिका विभाजन होता रहता है। तो बेसिकली ये जो शीर्षस्थ कलिका होती है इसकी वजह से ही लंबाई बढ़ती है, करेक्ट, ओके। चलो उसके बाद क्या होता है भाई, फिर फिर कौन सा कलर उठाएं, चलो ये उठा लेते हैं, नहीं ये वाला उठाते हैं। अब क्या होता है, ये जो तना होता है यहाँ पर इस तरीके से क्या है, ये निकली हुई होती है शाखा, दोनों तरफ इस तरीके से शाखा निकली हुई होती है। क्या है ये? शाखा है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको जब ये लंबी हो जाती हैं, जब ये लंबी हो जाती है ना इस तरीके से ब्रांचेस, तो इसको हम शाखा बोलते हैं। इसको हमने सिक्स दे दिया, ये शाखा कहलाती हैं। और ये जो शाखा होती है इन्हीं के ऊपर क्या होता है भाई, फूल होती है, पत्ती होता है, फल होता है, इन्हीं के ऊपर लगती है, इन्हीं शाखाओं के ऊपर। क्लियर यहाँ तक सबको? हाँ, कोई डाउट? जल्दी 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 क्लियर सबको? ओके चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ चलो एक बार फिर से समझ लो कि भाई जमीन के नीचे का भाग ये क्या है, मूल था हमारा, ठीक है। अब हमने क्या बोला कि ये क्या है, ये वाला पोर्शन तना है, ठीक है, तने की संरचना है ये पूरी पोर्शन जो सीधे सीधे ऐसे है, ये क्या है, तने की संरचना है। अब ये जो संरचना होती है इसके ऊपर क्या होती है, गांठ दिखती है हमें कुछ, ठीक है, इसके ऊपर हमको कुछ गांठ दिखती है, जो गांठ दिखती है उनको क्या बोलते हैं हम भाई, पर्व संधि बोलते हैं। हम्म, जो गांठ दिखती है उसको हम पर्व संधि बोलते हैं, यानी कि नोड बोलते हैं। अब इनमें क्या होता है, इनमें कलिकाएं होती हैं, ठीक है, इनमें क्या होता है, कलिकाएं होती हैं, ठीक है। और इनके जो बीच का ये होता है, इनके जो बीच की जगह होती है, मध्य की जगह, वो क्या कहलाएगी, पर्व यानी कि इंटरनोड कहलाएगी, ठीक है। फिर हमने बात कर ली भाई, चलो इंटरनोड हो गया। फिर ये जो होती है यहाँ पर, ये क्या कहलाती है, ये कक्षीय कलिका कहलाती है। यहाँ जो होती है वो शीर्ष कलिका कहलाती है। फिर यहाँ से जो है इस तरीके से ब्रांचेस निकली होती हैं, जब ये लंबी हो जाती हैं, ये यहाँ पे जो होती हैं ये ये लंबी हो जाती हैं तो ये शाखा कहलाती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म देखो ये एक पूरा पेड़ है, इसके बाद इसका नाम आप लिखोगे होमवर्क में, ठीक है, कि कौन कौन से पार्ट्स हैं, या आप लिखोगे छोटे बच्चों की तरह बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं कि अभी लाइन हमसे क्या बोल रही है। ये बोल रही है तना यक्ष का ऊपरी भाग है आह, वृक्ष, का ऊपरी भाग है जिस पर शाखाएं, पत्तियां, फूल तथा फल होते हैं, ठीक है। ऊपरी भाग है, ऊपर का भाग, ठीक है। अंकुरित बीज के भ्रूण के प्रांकुर से विकसित होता है ये, ठीक है। जो अंकुरित बीज होते हैं उनका जो प्रांकुर भाग होता है, यानी कि हमने क्या बोला कि ये जो बीज है इसके ऊपर भ्रूण का जो ऊपर वाला भाग है वहां से विकसित होता है ये, ठीक है। तने पर गांठ तथा पोरियां होती हैं जो हम ऑलरेडी यहाँ बात कर चुके हैं, ठीक। तने के उस क्षेत्र को जहां पर पत्तियां निकलती हैं उसे गांठ कहते हैं, ठीक है। और जब वो धीरे धीरे वो जो गांठ बड़ी होती जाती है तो उसको हमने क्या बोला, शाखा। ये गांठें अत्यंत अंतःस्थ अथवा कक्षीय हो सकती हैं, ठीक है। कक्षीय हमने बता दिया ऑलरेडी। जब तना क्या होता है, ये कौन सी छोटे बच्चे वाली अवस्था होती है, मतलब आ, शैशव, शैशव बोलेंगे इसको, कहाँ गया शैशव, शैशव अवस्था में होता है तब वह प्राय हरा होता है, ठीक है। और जब बाद में काष्ठीय तथा गहरा भूरा हो जाता है, जब वो क्या होता है, देखे देखो जैसे क्या होते हैं बच्चे होते हैं तो हम उन्हें शैशव बोलते हैं, मतलब जो छोटे से होते हैं, ठीक है। और जब जब छोटे होते हैं तो बहुत प्यारे से होते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे वो बड़े छोटे होंगे तो क्या होगा कि मुलायम होते हैं, कोमल होते हैं, हम्म। जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं वैसा वैसा क्या होता है, वो क्या होते हैं, थोड़े से स्ट्रांग होते जाते हैं, ठीक है। हम्म, तो यहाँ पे वही सीन है कि भाई जब छोटे हैं तो क्या है भाई, वो हरे होते हैं, ठीक है, हरा रंग होता है। और जब काष्ठीय हो जाते हैं तो गहरा भूरा रंग इनका हो जाता है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई हम किसकी, कि तने का प्रमुख कार्य क्या है। अब तने का प्रमुख कार्य क्या है ये तो हमने देख ही लिया है भाई कि क्या कार्य है। हाँ, क्या कार्य है कि भाई क्या करता है वो, सहारा देता है, ठीक, सबसे पहली बात। फिर उस तने के ऊपर टहनियां होती हैं जिसमें पत्तियां, फल, फूल आदि लगते हैं, ठीक है। तो तना बहुत यूजफुल होता है। तो हम भाई बात कह सकते हैं कि तने में क्या होता है, जो तना है इसमें क्या होता है, पत्तियां होती हैं, ठीक है, पत्तियां हैं, फिर शाखाएं होती हैं, ठीक है, फिर पुष्प होते हैं, फिर फल होते हैं, ठीक है, सबसे बड़ी चीज। फिर हम क्या कह सकते हैं कि भाई ये जो तना होता है ये सहारा भी देता है पेड़ को, ठीक है, सहारा देता है। अब क्या है भाई, अब हमें पता है जो आलू है, जैसे हल्दी है, ठीक है, ये क्या है, ये भी जमीन के अंदर भूमिगत क्या है, तने होते हैं। हम्म, आलू है, हल्दी है, ये क्या है, भूमिगत तने हैं ये, ठीक है, जो किसमें काम आते हैं, भोजन के रूप में काम आते हैं। ये अपने अंदर भोजन को स्टोर करते हैं। ये किस काम में आ गए, भोजन के रूप में, ठीक है। चलो उसके बाद क्या होता है, हम कहें तो जरूरत पड़ने पर, जब जरूरत पड़ती है तब क्या होता है, जरूरत पड़ने पर जो तना होता है उसका जो हरा भाग होता है वो प्रकाश संश्लेषण का काम भी करता है, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण का काम भी करता है। क्यों भाई? क्योंकि जो तना होता है वो क्या है, कैसा होता है, तना हरे रंग का होता है। हरे रंग का क्या मतलब कि भाई हरे रंग का है तो इसका मतलब उसमें क्लोरोफिल मौजूद है, क्लोरोफिल मौजूद है इसका मतलब वो प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो कर सकता है, ठीक है। हम्म, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। और फिर तो बोल ही दिया है कि हाँ सहारा देता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण से क्या होता है, वो अपना भोजन बनाते हैं, ठीक, क्लियर सबको, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, देख लो। चलो, आलू, अदरक, हल्दी, जमीकंद, अरबी के भूमिगत तने भोजन संचय के लिए रूपांतरित हो जाते हैं। मतलब ये सारी की सारी वो चीजें हैं भाई जो भोजन को संचय करने के लिए तने के रूप में बदल जाती हैं, ठीक। वृद्धि के लिए प्रतिकूल परिस्थिति के समय ये चिरकालिक अंग की तरह काम करते हैं, ठीक है। चलो इसको समझते हैं। तो पहला पॉइंट यहाँ पे हमारे पास आता है भोजन। हम्म, हम भोजन की बात करते हैं कि भोजन संचय के लिए क्या करते हैं, ये भोजन संचय के लिए भूमिगत तने बन जाते हैं, ये भूमिगत तना बन जाता है, ठीक है। तो ये हमारा पहला पॉइंट आ गया, इसको याद कर लेना, ठीक है। अगर हम तने का रूपांतरण की बात कर रहे हैं तो ठीक। चलो आगे देखते हैं कि तने का रूपांतरण क्या मतलब कि तना जो है वो अपने आप को कैसे बदल रहा है जरूरतों के हिसाब से, ठीक है, जरूरतों के हिसाब से वो अपने आप को कैसे बदल रहा है, हम यहाँ इसकी बात कर रहे हैं। चलो फिर दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो भाई सहारा होता है, ठीक है, कि तन, सहारा, सहारे बनने के लिए क्या करता है, सहारा कैसे देता है वो, उसके लिए वो क्या बनता है, प्रतान बन जाता है, ठीक है, प्रतान बन जाता है। चलो थोड़ा सा डायग्राम की मदद से समझते हैं। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ रहे होगे इसको, आ, क्या है ये तरबूज और उधर क्या है वो खीरे को देख के, ठीक है, समझ लो। ये क्या होता है कि सपोज करो ये एक स्टेम है, ठीक है, ये स्टेम है। अब क्या होता है, ये किसी भी फल फ्रूट को सहारा देने के लिए क्या करेगी, इस तरीके से कुंडलित एक स्ट्रक्चर बनाती है और नीचे क्या है भाई, जो भी फल फ्रूट होगा वो ऐसे लटक जाएगा उस पे, ठीक है, सहारा देती है। चलो ये क्या होगी भाई, शाखा हो जाएगी इसकी, और ये क्या हो गया, कोई भी फल हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या होती है, नोड्स हो जाती है। हम्म, यहाँ पे क्या होता है, जो तना होता है वो तना क्या करता है, सहारा देने के लिए बदल जाता है प्रतान में, ठीक है। जो तना है वो सहारा देने के लिए किसमें बदल गया है? प्रतान में बदल गया है। ठीक है, चलो, तने के प्रतान जो कक्षीय कली से निकलते हैं पतले तथा कुंडलित होते हैं और पौधे को ऊपर चढ़, चढ़ने में सहायता करते हैं, जैसे कद्दू वर्गीय सब्जी जैसे घिया, खीरा, तरबूज आदि, तथा अंगूर लता जिसे हम क्या बोलते हैं, वाइन बोलते हैं, कि कक्षीय काष्ठीय सीधे तथा नुकीले कांटों में रूपांतरित हो जाती है। जो नुकीले होते हैं मतलब वो किसमें मदद करते हैं, वो पशु पक्षियों से, चिड़ियों से, है ना, इनसे मदद करते हैं ताकि कोई भी आके इनको नुकसान ना पहुंचा सके। तो वहां पे जो तना होता है वो किसमें, कांटों में बदल जाते हैं, <coughs> कांटों में बदल जाते हैं, जैसे अंगूर का पेड़ जो होता है। ठीक है, चलो दूसरा हमारा सहारा हो गया। फिर अगर तीसरे की बात करते हैं, हम यहाँ तीसरा पॉइंट देखते हैं, तो भाई आप सभी ने कैक्टस के पेड़ को देखा होगा। यहाँ क्या होता है, जो तना होता है यहाँ पर वो पत्ती में बदल जाता है। ठीक है, पत्ती में बदल जाता है। और ये जो तना है इसमें क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। ठीक है, इसमें क्या है, क्लोरोफिल होता है। और ये जो तना जब पत्ती में बदलता है तो क्या होता है, अपने क्षेत्र को बढ़ा लेता है, मतलब अपने जो इनका एरिया है इसको क्या करता है, बढ़ा लेता है। ठीक है, इसको बढ़ा लिया इन्होंने यहाँ पर। अब जब बढ़ा लिया है यहाँ पर तो क्या हो रहा है, यहाँ पर जो पूरा एरिया है, पूरा क्षेत्र है, ठीक है, जो पूरा का पूरा क्षेत्र है वो क्या है, बढ़ गया है, है ना, जब ये पत्ती में बदल गया है तो, हाँ, जिससे क्या है, जिससे इजीली क्या हो जाएगा भाई, हाँ, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हरा रंग क्या करता है, इसमें हरा रंग का जो पिगमेंट है उसी की वजह से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, है ना, बिल्कुल होती है। हम्म, तो क्या होता है भाई, जब यहाँ पे पूरा क्षेत्र बढ़ जाएगा तो प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो भी हो जाएगी, है ना, बिल्कुल हो जाएगी। चलो ठीक है, उसके बाद क्या बोलते हैं, चलो देख लेते हैं ये क्या कह रहा है। शुष्क क्षेत्र, शुष्क क्षेत्र मतलब जहां पे थोड़ी सी क्या होती है, गर्मी होती है, ऐसे क्षेत्रों के जो पौधे होते हैं वो चपटे होते हैं, उनके तने चपटे होते हैं। हम्म? ओपेंशिया कैक्टस, जिसका एक बहुत ही कॉमन, बहुत ही साधारण सा क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है, अथवा गूदेदार सिलेंड्रिकार यूफोर्बिया, दूसरा एग्जाम्पल आ गया इसका। रचनाओं में रूपांतरित हो जाते हैं, इनके जो तने हैं वो इनमें पत्तियों में, चपटी पत्तियों में रूपांतरित हो जाते हैं। दूसरा इसका सबसे बड़ा रीजन ये भी होता है कि वहां पानी की कमी होती है, ठीक है, तो इसलिए जो उनके ऊपर कांटे होते हैं वो उनकी क्या होती है, पत्तियां होती हैं, हम्म, जो कि कांटों में विकसित हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो पानी का वहां लॉस होता है, जो पानी का होने वाला नुकसान है वो कम हो जाता है इन कांटों की वजह से।
ठीक है, हमें पता है कि जो पत्तियों से क्या होता है, ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस होती है, मतलब पत्तियों से जो पानी होता है वो इवेपोरेट होता है, ठीक है, निकलता है। लेकिन अगर राजस्थान में या किसी मरुस्थल में ऐसे पेड़ हैं तो क्या होगा भाई, अगर वो सारा पानी पत्तियों से ऐसे ही गवा देंगे तो क्या होगा भाई, वो तो मर जाएंगे, है ना। तो उनको किस चीज की जरूरत है, उन्होंने फिर यहाँ वहां पर क्या चीज अडेप्ट कर ली, उन्होंने अडेप्ट किया कि भाई क्यों ना हम अपनी पत्तियों को कांटों के रूप में बदल दें। तो वहां पर उन्होंने उन पत्तियों को कांटों के रूप में बदल दिया, जिससे क्या हो गया कि भाई वहां पानी का जो लॉस था वो क्या हुआ, कम हो गया, ठीक। और जो तना था, ठीक है, उसे चपटी पत्तियों में इस तरीके से बदल दिया, चपटी संरचनाओं में। इन तनों में क्लोरोफिल होता है, जैसे मैंने अभी बताया, क्योंकि ये हरे रंग के हैं, और हरा रंग किस लिए काम आ जाता है भाई, प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस के लिए काम आता है, ठीक है। हम्म, चलो ये देखो प्रकाश संश्लेषण करते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। तने का रूपांतरण की ही हम आगे चल के बात करें तो चौ-, चौथा पॉइंट देखते हैं हम। चलो चौथा पॉइंट देखते हैं कि अगर हम घास की बात करते हैं, ये अच्छा सेम कलर हो जाएगा फिर तो पता भी नहीं चलेगा ढंग से। चलो अगर हम घास का एग्जाम्पल लेते हैं, ये क्या है, ये देखो इस तरीके से घास होगी, ठीक है, ये घास होगी। इस घास ने क्या किया, इस घास का ये जो निचला वाला भाग है इस तरीके से भूमि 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 कर, भूमि में गति करता हुआ जा रहा है, आगे जा रहा है। यहाँ क्या करेगा, यहाँ पहुंच के ये नई घास बना लेगा इस तरीके से। फिर जो इसका निचला भाग है ऐसे गति करेगा और इस तरीके से नया भाग बना लेगा, ठीक है, ऐसे करेगा। फिर क्या करेगा ये, इसका निचला भाग आगे जाएगा, फिर गति करेगा, ठीक है, फिर पार्ट बनेगा, ये कंटिन्यू ऐसे चलता रहेगा। इसी तरीके से जो घास होती है वो हमको नजदीक और गुच्छे गुच्छे में नजर आती है, क्योंकि जो उसका निचला वाला भाग होता है वो गति करके, मूवमेंट करके इस तरीके से नए पेड़ बना लेता है, ठीक है। और जो नई घास होती है वो क्या होती है, पुराने वाली घास से बनी हुई होती है, ठीक है। ये सबसे पुरानी थी, इससे ये बनी, इससे ये बनी, इससे ये बनी। ऐसे ही अगर इसका वाइस वर्सा देख लेंगे तो क्या हो जाएगा भाई, जो नई वाली घास है वो पुरानी घास से बनी हुई है और ये भी कहीं ना कहीं से बनी होगी, है ना। हम्म, चलो आगे बढ़े, लेकिन आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कि क्या बोल रही हैं ये लाइंस हमारे से। चलो, कुछ पौधे जो होते हैं भूमिगत तने जैसे घास तथा स्ट्रॉबेरी, ठीक है, आदि नई कर्म स्थिति, ठीक है, में फैल जाते हैं और जब पुराने पौधे मर जाते हैं तब नए पौधे बनते हैं, ठीक है। हम्म, चलो दूसरा एग्जाम्पल अगर हम पुदीने का लेते हैं, अगर चलो पुदीने का एग्जाम्पल ले लेते हैं।
ठीक है, तो पुदीने का एग्जाम्पल लेते हैं। तो ये क्या है, चलो मान लो ये पुदीने का पेड़ है, इस तरीके से छोटी छोटी सी ऐसे पत्तियां हैं, ये पुदीने का पेड़ है। हम्म, ये पुदीने का पेड़ क्या करेगा, वायवीय गति करेगा, इस तरीके से वायवीय गति करेगा। ठीक है, जब ये वायवीय गति करेगा मतलब इसने, अगर ये पेड़ ऐसा है तो ऐसा जाएगा, ठीक है, ऐसा गया। वायवीय गति करने के बाद ये कुछ टाइम बाद जमीन पे आ जाएगा अपने आप। जमीन पे जैसे ही आएगा, ये जमीन को जैसे ही छुएगा, ये क्या करेगा, अपने जैसा ही एक नया पेड़ वहां बना लेगा। तो यहाँ पर अपने जैसा इसने पेड़ इस तरीके से बना लिया, ठीक है, पुदीना ने, ठीक है, दूसरा पेड़ बन गया। अब ये जो दूसरा पेड़ बना है ये क्या काम करेगा, ये फिर से वायवीय गति करेगा, ठीक है, और कुछ समय बाद क्या करेगा, ये भूमि की तरफ वापस आ जाएगा, ठीक है, भूमि की तरफ वापस आ जाएगा इस तरीके से। फिर यहाँ पर ये नया पेड़ बना लेगा, फिर वायवीय गति करेगा, फिर नया पेड़ बना लेगा। तो इनका जो कर्व बनता है वो कैसे बनता है भाई, ऐसे करके बन जाता है, ठीक है, कैसे बन गया, इस तरीके से बन गया। तो यहाँ पर ये जो पुदीना और चमेली जैसे पौधों में क्या होता है, यक्ष के आधार से एक पार्श्व शाखा निकलती है और कुछ समय तक वायवीय वृद्धि करने के बाद क्या काम करती है, वो मुड़कर जमीन को छू लेती है, आती है और क्या करती है, एक नया पौधा बना देती है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर सबको है ना? चलो, मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ पर किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। और डाउट हुआ तो क्या करना है आपको, डाउट हुआ तो यहाँ पर वापस आना है और क्या करना है, Doubtnut करना है, ठीक है, क्योंकि हम आपको यहीं पे मिलेंगे और यहीं पे तो सोल्यूशन मिलेंगे आपको, तभी तो Doubtnut है। हाँ, चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई हम अपने चौथे पार्ट की, ठीक है। तो अगर हम चौथे पार्ट की बात करते हैं, अगर हम पिस्टिया की बात करते हैं, इसकी पिस्टिया का दूसरा नाम क्या है, मैं यहां लिख देती हूँ, वाटर लेट्यूस। वाटर लेट्यूस किसका नाम है ये, पिस्टिया, ठीक है, पिस्टिया, पिस्टिया, ठीक है, पिस्टिया का नाम है वाटर लेट्यूस, ठीक है। और ये जो हमारा आइकोर आइकोर्निया है, इसको हम क्या बोलते हैं, जलकुंभी, क्या बोला इसको? जलकुंभी बोला हमने, ठीक है। अब जलकुंभी को अगर हम लेते हैं तो हमें याद होना चाहिए कि हमने पढ़ा था जलकुंभी जो होता है उसको बंगाल का आतंक भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है भाई? क्योंकि सुंदरता बढ़ाने के लिए इस जलकुंभी को कहीं बाहर से लेकर आया गया था भारत में और बंगाल में इसको लगाया गया था। इसने क्या काम किया वहां पे? इसने इतने बुरी तरीके से कब्जा कर लिया, ठीक है, कि इसको आतंक का नाम दे दिया गया था। इसकी इसने क्या किया भाई? आ, चलो एक बार समझते हैं कि सपोज करो ये क्या है, ये पानी है, ठीक है, ये क्या है, ये पानी है, ठीक है। इस पानी के ऊपर ये जलकुंभी है, देखो ये क्या है, ये सपोज करो इसका फूल है जलकुंभी का, ठीक है। फिर क्या आता है, फिर इसका तना आ जाता है, यहाँ पर तना आ गया, फिर ये इसकी जड़ें आ गई, ठीक है, ये पौधा हो गया इसका। <coughs> अब क्या होता है, ये जलकुंभी क्या करता है, जलकुंभी को हम जल जलीय पादप भी बोलते हैं, ठीक है ना, हम इसको जलीय पादप भी बोलते हैं। अब इसका जो तना है, इसका जो तना है वो क्या करता है, वृद्धि करता है, ठीक है, और क्या करता है, नया पादप बनाता है, ठीक, वृद्धि करके नया पादप बनाता है। अब भाई जब ये देखो इधर क्या है, पूरा घेर लिया ना इसने, ठीक है, पूरा इसने एरिया घेर लिया, पूरा एरिया कवर कर लिया। अब यहाँ पर क्या होता है भाई, इसमें क्या होती है, मछलियां भी होती हैं, ठीक है, और इसमें जो है और दूसरे भी क्या होंगे, जीव होंगे छोटे छोटे जो पानी के अंदर रहते हैं। अब ये क्या काम करता है, जब पानी की सतह के ऊपर पूरा एक अच्छे से क्या बोलता है, जमावड़ा जो बोलते हैं, मतलब जमघट समझ लो कि जमघट बना लेता है, तो ये क्या करता है, सूरज की रोशनी को पानी के अंदर नहीं जाने देता है। अब जब ये पानी के अंदर नहीं जाने देगा तो क्या होगा, ना सनलाइट जाएगी, ठीक है, सनलाइट के साथ साथ फिर ऑक्सीजन भी नहीं जाएगा। अब नहीं जाएगा तो क्या हुआ, उसके जो अंदर जीव रह रहे हैं वो क्या होंगे, वो तो मर जाएंगे। तो इन जलकुंभियों की वजह से यही हो रहा था कि इन्होंने पूरा ऊपर अब कब्जा कर लिया सतह पर, नीचे ऑक्सीजन नहीं जाने दिया, तो जो नीचे रहने वाले जीव थे वो मर गए, ठीक है। तो ये इसी वजह से बंगाल का आतंक कहलाया। हम्म, इसने आतंक मचा दिया था। बंगाल के आतंक से वो एक डायलॉग नहीं था, आ, क्या आ, मैं हमेशा भूल जाती हूँ, आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई, याद है डायलॉग किसी को? कौन सी मूवी में था? धमाल में, जिसमें रितेश देशमुख था, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ चलो अब देखो ये क्या बोल रहा है।
ये कह रहा है पिस्टिया तथा आइकॉर्निया जैसे कलीय पादपों में एक पार्श्वीय शाखा निकलती है, ठीक है, जिसकी पोरियां छोटी होती हैं और जिसके हर एक गांठ पर पत्तियों का झुंड होता है तथा फूल को फूल के गुच्छे तथा क्राइसेंथेमम में पार्श्वीय शाखाएं आधार तथा भूमिगत प्रमुख तने से निकलती हैं और मिट्टी के नीचे क्षैतिज रूप से वृद्धि करती हैं और उसके बाद क्या होता है, बाहर आती हैं और पत्तियों युक्त प्ररोह को बना देती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये काम होता है। क्लियर सबको? बहुत छोटा सा टॉपिक था ये पूरा, है ना। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को अच्छे से समझ में आया भी होगा। हम्म, ये पूरा टॉपिक यहाँ तक क्लियर हो गया कि भाई तने के रूपांतरण में हमने चार चीजें देखी। हम्म, पहले तो ये यहाँ पे पढ़ा हमने, दूसरा यहाँ पे पढ़ा था, तीसरा यहाँ पे पढ़ा था, ठीक है, फिर यहाँ पे पढ़ा था, फिर यहाँ पे पढ़ा था। तो ये क्या थे, रूपांतरण थे तने के, कि तना जो होता है अलग-अलग काम के लिए अपने आप को कैसे बदल लेता है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा भाई, इसके काम के बारे में पढ़ा, ये का, क्या काम करता है, तो ये, ये सारे काम होते हैं इसके, ठीक है। फिर क्या था, हाँ, फिर ये तो हमने तने के बारे में पढ़ा था कि एक्चुअली में तना है क्या, ठीक है। क्योंकि पत्तियां क्या है, सिर्फ फूल ही ऐसे नहीं होते हैं भाई जो एक पेड़ की खूबसूरती को बढ़ाते हैं, पत्तियां भी होती हैं बहुत सारी ऐसी जो एक पेड़ की खूबसूरती को बढ़ाती हैं। तो पत्तियां और फूल दोनों ही मिलके एक पेड़ को, एक टहनी को क्या करते हैं, आगे लेके जाते हैं और उसे खूबसूरत सा बनाते हैं, ठीक है। तो आज हमारी कौन सी खूबसूरत सी चीज है जिसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं, पत्तियों के बारे में, ठीक है। सुंदर सुंदर सी पत्तियों के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। लेकिन चलो देख लेते हैं कि भाई यहाँ पर हम पहले क्या बात करेंगे इनके बारे में। तो हम देखेंगे सबसे पहले किसको देखेंगे, हम बात करेंगे पत्ती की संरचना को। अगर हम इस पत्ती की बात करते हैं तो हम देखेंगे सबसे पहले इसकी संरचना के बारे में, ठीक है। क्या है ये पत्ती, ठीक है, पत्ती की संरचना देखेंगे हम सबसे पहले। फिर क्या देखेंगे भाई हम, फिर हम बात करेंगे उसकी किसकी, शिरा विन्यास के बारे में, ठीक, शिरा विन्यास के बारे में बात करेंगे हम, ठीक है। तो ये दो चीजें हैं जो पहले हम लेंगे। उसके बाद हम किसके बारे में बात करेंगे, फिर इसके प्रकार के बारे में बात करेंगे। भाई पत्तियां हैं तो उसके प्रकार भी होंगे, अलग-अलग पौधों में, अलग-अलग पेड़ों में अलग-अलग तरीके की पत्तियां पाई जाती हैं, तो इसका मतलब उनके प्रकार मौजूद है, ठीक। फिर हम क्या बात करेंगे चौथे नंबर पे, फिर हम इसके रूपांतरण को देखेंगे, रूपांतरण को देखेंगे कि भाई किस तरीके से पत्तियां क्या होती हैं, मॉडिफिकेशन करती हैं, अपने आप को बदल लेती हैं समय के हिसाब से। इंसान भी ऐसे ही होते हैं, समय के हिसाब से अपने आप को बदल लेते हैं, तो ये तो पत्तियां हैं भाई, ये क्यों नहीं बदलेंगी, है ना।
ठीक है, तो चलो ये सारी चीजें हैं जो हमें पत्तियां, जो ये टॉपिक है यानी कि लीव्स, इसमें कवर करनी है। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है, ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से समझिएगा, खूब मजा आने वाला है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो कि भाई सबसे आज हम तीन चीजें कवर करते हैं यहाँ पे आज के लेक्चर में कि भाई पत्तियां, उनकी संरचना और शिराविन्यास, जो हमने ऑलरेडी यहाँ पर मैंने आपको बता चुकी हूँ। ठीक है, हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं, क्या बनाएंगे हम, बनाते हैं इसकी संरचना। ठीक, हम कहते हैं कि ये क्या है, स्टेम है। लो जी, ये स्टेम हो गई है। ठीक है, ये क्या है, स्टेम है। इस स्टेम पे क्या है भाई, इस तरीके से क्या है, ये ब्रांचेस निकली हुई है। ठीक है, ब्रांचेस निकली हुई है, ब्रांचेस के ऊपर क्या है भाई, ये पत्तियां हैं। ठीक है, एक मिनट रुको, हम्म, इस तरीके से ये क्या है, पत्तियां हैं, क्योंकि एक ब्रांच पे एक ही थोड़ी होती है, खूब सारी पत्तियां होती हैं, है ना। आप बोलोगे मैम ने तो एक ही बना दी थी एक पे। ठीक है, तो ये क्या है, पत्तियां हैं इस पे। अगर हम इस एक पत्ती की बात करते हैं, इस एक पत्ती की बात करते हैं, तो चलो इसको बाहर लेकर आते हैं और बाहर इसको अच्छे से समझते हैं। ठीक है, ये पूरा हिस्सा, रुको, ये पूरा जो हिस्सा है हम इसको बाहर लेकर आते हैं। ठीक है, चलो इसको हम यहाँ बाहर लेकर आते हैं और बनाते हैं खूबसूरत सा डायग्राम कि भाई ये जो हिस्सा है, ठीक है, ये जो टहनी है ये इस तरीके से आ गई। ठीक है, ये टहनी इस तरीके से आ गई। फिर इस तरीके से क्या हुआ, ये लीफ इस पे लगी हुई है। लो जी, ये लीफ लगी हुई है इसके ऊपर, पत्ती है इसके ऊपर, टहनी के ऊपर। ठीक है, ठीक है। अब हमें मालूम है भाई कि ये जो टहनी है, इस टहनी के ऊपर क्या होती है, ये पत्तियां हैं। ठीक है, किससे जुड़ी हुई हैं, ये शाखा से जुड़ी हुई है इसकी। ठीक है, पत्ती जो है शाखा से जुड़ी हुई होती है। चलो ठीक है, अब क्या देखते हैं भाई, अब कौन सा कलर उठाए, चलो अब अगर हम इसकी बात करते हैं तो हमने क्या बोला कि ये क्या है, ये टहनी है। ठीक है, ये क्या है, ये टहनी है। अब इस टहनी में क्या है भाई, ये पॉइंट जहां ये जुड़ा हुआ है, जहां पर ये है, ये पूरा पोर्शन क्या कहलाएगा, इस पोर्शन की अगर हम बात करें तो क्या कहलाएगा, जिसपे ये पोर्शन, जिसपे ये पत्ती, ये जो चीज है ये यहाँ टिकी हुई है ना, यहाँ लगी हुई है, तो ये पोर्शन क्या कहलाएगा, ये पोर्शन कहलाएगा आपका पत्राकार। प्र लिख दिया पत्रा की जगह, क्या कहलाएगा ये? पत्राकार कहलाएगा, ठीक है। या फिर इसको पत्राधार भी बोल सकते हैं, या फिर इसको पर्णधार भी बोल सकते हैं, ठीक है। पर्णधार, जिसको हम क्या बोलते हैं? लीफ बेस, लीफ बेस बोलते हैं इसको, ठीक है। यानी कि, यानी कि लीफ का आधार, पत-, पर्ण आधार मतलब पर्ण यानी पत्ती का आधार, ठीक है। तो यहाँ पत्ती का आधार आ जाता है, तो ये क्या है? लीफ बेस, पर्णधार, ठीक है। चलो अब क्या है, अब यहाँ पे देखो कि इस तरीके से यहाँ पर ये निकली हुई है एक संरचना, ठीक है। ये जो यहाँ से निकली हुई है, यानी कि ये जो चीज जुड़ी हुई है, यहाँ पे क्या होता है, आपने देखे होंगे इस तरीके से पत्ती में छोटे छोटे से क्या होते हैं, छोटी छोटी सी संरचनाएं यहाँ पर मौजूद होती हैं। हम्म, ये क्या कहलाते हैं, छोटी छोटी सी संरचनाएं? अनुपर्ण। क्या कहलाइए? अनुपर्ण, मतलब छोटी सी संरचना, छोटी सी पत्ती, ठीक है, जिसको हम क्या बोलेंगे? स्टिप्यूल बोलेंगे। क्या बोला हमने इसको? स्टिप्यूल, ठीक है। अब ठीक है, अब लेकिन भाई ये कहीं तो जुड़ी हुई है, कहीं तो इसका एक्सिस है, है ना। तो वो जो एक्सिस है वो जो क्या है, कक्षीय कलिका, ठीक है, कक्षीय कलिका। यहाँ पर जो ये जो कक्ष है, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम? कक्षीय कलिका, कक्षीय कलिका बोलेंगे, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला? एक्सिलरी, एक्सिलरी बड, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर मौजूद होती है ये, ठीक है। कक्षीय कलिका यानी कि छोटी सी कली यहाँ पर मौजूद होती है एक्सिस पे, जिसको हमने बोला एक्सिलरी बड। इस एक्सिस पे छोटी सी यहाँ पर कली मौजूद होती है, ठीक है। चलो फिर उसके बाद अगर हम बात करें कि भाई ये संरचना क्या है, ये जो संरचना यहाँ पे जोड़ रही है, ठीक है, ये संरचना जो इतनी सी संरचना है ये, मतलब एक पत्ती का जो चौड़ा भाग है वो वहां से लेके जो उसकी टहनी है इसके बीच में ये जो हिस्सा होता है ये क्या है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? हम्म, इसको हम क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे हम, कहाँ लिखे, थोड़ा शिफ्ट कर लेते हैं, कक्षीय कलिका को थोड़ा शिफ्ट कर देते हैं हम। ये हो गया कक्षीय कलिका यानी कि एक्सिलरी बड, ठीक है। अब इसकी बात कर रहे हैं तो ये क्या कहलाएगा भाई? ये कहलाएगा आपका वृंत, क्या ये क्या कहलाएगा आपका? व्रंत, व्रंत रूप जो है, जल्दी जल्दी बताओ सब, क्या मैं ही बताती रहूंगी, आप नहीं बताओगे? फटाफट से बताओ क्या कहलाएगा ये जिससे ये पत्ती जुड़ी हुई है, फटाफट से बताओ। हाँ, जो व्रंत रूपी संरचना है, ये जो व्रंत रूपी संरचना है क्या कहलाएगा, फटाफट कमेंट्स में बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। मैं यहाँ पे व्रंत ही लिखने वाली थी, जल्दी बताओ क्या कहलाता है। तो ये कहलाता है भाई पर्ण व्रंत। व्रंत तो था ही, लेकिन पर्ण व्रंत है, यानी कि पत्ती जुड़ी हुई है उसके साथ, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, पेटियोल बोलते हैं, जिसको हमने क्या बोला, पेटियोल बोला, ठीक है। चलो ठीक है, हम समझ गए ये पेटियोल है। अब क्या है भाई, अब यहां पर ये एक संरचना निकली हुई है, देखो ये एक संरचना इस तरीके से निकली हुई है इसके अंदर, ठीक है। तो ये जो संरचना है, मतलब इस पत्ती को जिसने दो भागों में बांटा हुआ है, इसको क्या बोलेंगे हम, महाशिरा। क्या बोला, महाशिरा बोला इसको, ठीक है, महाशिरा यानी कि मिड रिब, मिड मतलब बीच में, ठीक है, मिड मतलब बीच में। लेकिन उससे पहले एक और चीज की भाई जो चौड़ा सा भाग है जिसके ऊपर ये मौजूद है, ठीक है। अच्छा पहले से देखो, अब ये जो है महाशिरा जो है, इससे क्या होता है, इस तरीके से ये एक संरचनाएं यहाँ निकली हुई होती हैं, ठीक है, ये संरचनाएं निकली हुई होती हैं यहाँ पर, है ना। ये जो संरचनाएं होती हैं ये क्या कहलाती हैं भाई, हाँ ये जो संरचनाएं हैं ये क्या कहलाएगी, हाँ जल्दी जल्दी बताओ क्या कहलाएगी ये। ये तो कहलाई भाई महाशिरा, ठीक है। ये क्या कहलाएंगी, ये जो छोटी छोटी शिराएं हैं, ये छोटी छोटी, ये कहलाएंगी भाई वेन्स, यानी कि शिराएं। क्या है ये, वेन्स, ठीक है, क्या है ये, वेन्स। अरे मैंने उस पे लगा दिया इसको, ये इस पे लगाना था। ये क्या है, शिराएं यानी कि वेन्स, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है, हाँ। लेकिन यहाँ पर फिर से ट्विस्ट आ जाता है, घूम घूम के घूम घूम के ट्विस्ट पे ट्विस्ट आ जाते हैं। तो यहाँ पर ट्विस्ट क्या है कि भाई ये जो शिराएं हैं, ये जो वेन्स हैं, इनके ऊपर फिर से और छोटी छोटी सी शिराएं, ठीक है, मौजूद होती हैं, ठीक है। कैसे होती है वो, इस तरीके से, छोटी छोटी सी, छोटी छोटी सी फिर से यहाँ मौजूद होंगी, ऐसे करके ऐसे करके सब पे, ठीक है। ये जो छोटी छोटी संरचनाएं हैं, ये जो लाल वाली है, इसको हमने क्या नाम दिया, हाँ ये सब में नहीं होती है, ये कुछ में होती है, सब में नहीं होती है, ये भी ध्यान रखना है, कुछ में होती है ये, ठीक है। तो ये जो है छोटी छोटी शिराएं, इनको क्या हमने बोला, शिरिकाएं।
क्या बोला इनको? शिरिकाएं, यानी कि वेनलेट्स, ठीक है, यानी कि वेनलेट्स, ठीक है। चलो ठीक है, यहां तक सबको क्लियर, सारी चीजें क्लियर कि देखो भाई ये जो होता है पोर्शन, ठीक है, ये वाला पोर्शन जिसकी हमने बात करी, ये पोर्शन ये यहां निकल के आ गया, इसको बोला हमने पत्राकार या पर्णधार, मतलब कि जो पर्ण यानी कि पत्ती का आधार होता है, ठीक है, जिसको हमने लीफ बेस बोला। यहाँ पे छोटी सी बड सी एक संरचना मौजूद होती है जिसको हम कली क्या कक्षीय कलिका बोलते हैं, यानी कि एक्सिलरी बड बोलते हैं, ठीक है। फिर उसी के पास क्या होता है, छोटी छोटी सी पत्तियां मौजूद होती हैं, पत्तियों की संरचनाएं मौजूद होती हैं जिनको अनुपर्ण बोलते हैं, यानी कि स्टिप्यूल बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो भाग है, ठीक है, ये जो पोर्शन है, ये एक लंबी सी जो पोर्शन है, लंबी सी लाइन है, वो क्या कर रही है, इस पत्ती को दो भागों में डिवाइड कर रही है, यानी कि क्या कर रही है, ये क्या है, इसकी मिड है, बीच में है, ठीक है, यानी कि मिड रिब, यानी कि मध्य शिरा, ठीक। अब इस मध्य शिरा के ऊपर इस तरीके से क्या है, ये ब्लू वाली जो लाइंस है, ये शिराएं मौजूद है, मध्य शिरा के ऊपर भी शिरा मौजूद है, ठीक है। इसको हमने क्या बोला, शिराएं बोला, यानी कि वेन्स बोला। हम्म, स्पेलिंग गलत हो गई वेन्स की, ठीक है, इधर भी गलत हो गई, ठीक है। इसको क्या बोला, शिराएं बोला। अब मैंने क्या बोला कि यहाँ ट्विस्ट है, ये जो शिराएं हैं इनके ऊपर जो रेड कलर की छोटी छोटी सी संरचना स्ट्रक्चर मौजूद है, ये भी क्या है भाई, ये भी क्या है, शिरिकाएं हैं, ठीक है। ये हर एक पत्ती में नहीं होती है, कुछ में पाई जाती है, सब में नहीं होती है, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। हम्म, अब ये जो सारी के सारी संरचनाएं हैं, सारे के सारे स्ट्रक्चर्स है, इस चौड़े से भाग के ऊपर मौजूद है। ये जो चौड़ा सा भाग है, ठीक है, चौड़ा सा पार्ट है, ये पार्ट क्या कहलाता है, ये जो चौड़ा भाग है ये कहलाता है स्तरिका, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, लेमिना बोलते हैं, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, लेमिना। तो ये क्या है, पूरी एक पत्ती की संरचना है, ठीक है। अब ये जो है, चलो टेक्स्ट में थोड़ा सा देख लेते हैं कि बुक के हिसाब से क्या है भाई। तो बुक के हिसाब से ये है कि जो पत्तियां होती हैं, एक जो प्ररूपी पत्ती होती है उसके तीन भाग होते हैं। क्या है, उसके तीन भाग होते हैं, ठीक है। अब जब इन तीन भागों के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला भाग कौन सा आता है इसका, सबसे पहला आता है पर्णधर। पर्णधर, ठीक है, पर्णधर को हम क्या कहते हैं, लीफ बेस, ठीक है, लीफ बेस कहते हैं, ठीक। अब दूसरा कौन सा आता है, दूसरा हमारे पास आता है पर्णवृत्त, जिसके ऊपर जो है भाई पर्ण जो है रुका हुआ होता है, ठीक है। ये क्या है, पेटियोल्स, ठीक है, ओके। चलो अब इसके बाद क्या आता है हमारा इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्या स्तरिका, अरे क्यों नहीं चल रहा, स्तरिका, जिसको हमने क्या बोला, लैमिना बोला। ओके, तो ये तीन क्या है, प्ररूपी तीन भाग होते हैं एक पत्ती के, ठीक। अब ये जो लीफ बेस होता है, सबको पता है भाई लीफ का बेस है, ठीक। अब पर्णवृंत जो है ये क्या काम करता है भाई, ये पत्ती को लटकाने का काम करता है, टहनी के ऊपर पत्ती को लटकाता है, ठीक है, किस लिए कि भाई हवा आती जाती रहे, हवा मिलती रहे उसको, इसी वजह से, ठीक। फिर अगर इस तरीका की बात करते हैं तो ये हरा हुआ फैला भाग होता है जिसपे क्या मौजूद होती है, इसी भाग पे क्या है, शिराएं और शिरिकाएं मौजूद होती हैं, इसी भाग पे शिराएं और शिरिकाएं मौजूद होती हैं, ठीक है, इस तरीका वाले भाग पे। चलो यहाँ तक क्लियर सबको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं कि देख लेते हैं भाई ये क्या बोल रहा है। हमारी जो टेक्स्ट है ये हमें चीख चीख के पुकार रहे हैं, हमें भी देख लो। तो ये कह रहे हैं पत्ती पार्श्वीय चपटी संरचना होती है जो तने पर लगी रहती है, ठीक है। पत्ती क्या है देखो, चपटी है ये संरचना, है ना, और ये तने के ऊपर लगी हुई होती है, ठीक। यहाँ एक गांठ होती है और इसके कक्ष में कली होती है। एक गांठ मैंने क्या बोला, कक्षीय कलिका, एक्सिलरी बर्ड के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। कक्षीय कली बाद में शाखा में विकसित हो जाती है। यही जो कक्षीय कली होती है यही वो ब्रांच बन बन के निकलती रहती है टहनी में से, ठीक है। हमने क्या बोला, इस तरीके से होता है ना, यहाँ कक्षीय कली होती है, यही टहनियों में इस तरीके से बदल जाती है, यहाँ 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 पत्तियां आती रहती हैं, ठीक है। पत्तियां प्ररोह के शीर्षस्थ मेरिस्टेम से निकलती हैं, ठीक है। ये पत्तियां अग्राभिसारी रूप में लगी रहती हैं। ये पौधे के बहुत ही महत्वपूर्ण, वाह, महत्वपूर्ण कायिक अंग है, क्योंकि ये भोजन का निर्माण करती हैं। कायिक यानी कि वेजिटेटिव, इनका वेजिटेटिव क्या है, पार्ट है ये, जो क्या करती हैं भाई, ये हरे रंग की होती है, जिस वजह से ये क्या करती हैं, इनके अंदर क्लोरोफिल होता है, है ना, हरे रंग का वर्णक मौजूद होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, खाने का निर्माण होता है, भोजन का निर्माण होता है। कैसे भाई, कि भाई यहाँ क्या मिलता है इसको, क्या है, क्या मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे प्लस लाइट लेती है, कौन सी, सनलाइट, है ना, प्लस मिनरल्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें लेके क्या करती है, ये अपना खाना बनाती है स्टार्च के रूप में, करेक्ट। हम्म, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो पहले पहले बताओ, यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया? फटाफट से थम्स अप दिखा दो, सबको क्लियर हो गया है तो, ताकि मुझे पता चल जाए कि हाँ आपको यहाँ तक समझ में आ गया है। फटाफट से क्या है थम्स अप दिखाओ, फटाफट से, फटाफट से सब बच्चे, फटाफट से। हाँ चलो बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। चलो अब बात करते हैं पत्ती की संरचना के बारे में, ठीक है। तो चलो फिर से पत्ती बनाते हैं, पत्ती यानी कि लीफ बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पत्ती बनाई इस तरीके से, ठीक है, ये एक पत्ती बनाई मैंने। इस पत्ती के अंदर क्या है भाई, इसके अंदर इस तरीके से मौजूद है, ठीक है, शिराएँ। अब इन शिराओं के ऊपर क्या है, छोटी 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 फिर से मौजूद है, ऐसे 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 करके, ठीक है। अब मैंने कहा था ये जो होती हैं सभी में नहीं होती हैं, कुछ में मौजूद होती हैं, यही कहा था मैंने, है ना। तो चलो फिर देरी किस बात की है, बिना इन छोटी छोटी संरचनाओं वाली भी पत्ती बना लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। तो भाई लो जी, एक और पत्ती बन गई है, अलग अलग बन गई ना थोड़ी सी, कोई बात नहीं, मिटा देते हैं। लो ये बन गई है, इसमें तो इस तरीके से मौजूद है। अब इसमें क्या है, इसमें सिर्फ इस तरीके से मौजूद है, ऐसी संरचनाएँ मौजूद हैं, ठीक है। अब इन पत्ती में क्या है भाई, अगर हम इन पत्तियों की बात करते हैं तो हमने क्या बोला कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर शिरा भी मौजूद है, ठीक है, और यहाँ पर शिरिकाएँ भी मौजूद हैं, ये दोनों यहाँ मौजूद हैं, ठीक है ना। ये क्या है देखो, बड़ी वाली और छोटी वाली शिरा और शिरिकाएँ, ठीक है। अब इस पत्ती की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, सिर्फ और सिर्फ शिरा मौजूद होती है। यहाँ क्या है, शिरा मौजूद है, यहाँ पर शिरिकाएँ क्या है, नहीं है, ठीक है। यहाँ पर शिरा और शिरिकाएँ दोनों मौजूद हैं, ठीक है। तो हम भाई यहाँ पर कह सकते हैं कि ये जो शिरा और शिरिकाएँ होती हैं, इनके जो पैटर्न होता है, इनके लगने का जो तरीका है, लगने का पैटर्न है, क्या लिखें इसको अगर हम कि भाई लगने के क्रम को, अगर हम इसके लगने के क्रम को बात करते हैं तो ये जो लगने का क्रम होता है, ठीक है, ये जो लगने का क्रम है इसको हमने क्या नाम दिया, इस लगने के क्रम को ही हमने नाम दिया क्या, शिरा विन्यास, ठीक है। या फिर इसको ऐसे बोलो कि शिरा और शिरिकाएँ जो होती हैं, इसके लगने के जो क्रम होता है, इस क्रम के विन्यास को, इस क्रम के विन्यास को हमने क्या बोला? शिरा विन्यास बोला। ठीक है, शिरा और शिरिकाएं एक के लगने के क्रम के विन्यास को हमने क्या बोला? शिरा, शिरा विन्यास बोला। ठीक है, क्लियर यहाँ तक सबको, है ना? मुझे लगता नहीं है यहाँ पर किसी को दिक्कत होनी चाहिए, क्योंकि इतने इजी तरीके से, अच्छे तरीके से बना के समझा रही हूँ, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलो यहाँ पर हमने ये चीज देखी, हाँ, लेकिन अब तो इसका मतलब भाई कि हमारे पास क्या है, दो तरीके की पत्तियां आ गई हैं, है ना, कि एक पे तो देखो इस तरीके से क्या है, जाली जाली सी बन रही है, क्योंकि खूब सारी क्या है, शिरा विन्यास भी है, वो खूब सारी शिरा भी है और शिरिकाएं भी हैं, लेकिन इस पे क्या है, सिर्फ और सिर्फ शिरा मौजूद है, इस पे जाली नहीं बन रही है, इस पे जाली नुमा संरचना बन रही है। इस पे क्या बन रही है भाई, जाली नुमा संरचना, जाली नुमा संरचना बन रही है। तो इसका मतलब इसका नाम क्या होगा भाई, इसका नाम होगा, इसका क्या नाम हुआ भाई, मिट जा, जालिका शिरा विन्यास, जालिका शिरा विन्यास। ठीक है, जाली जैसी संरचना थी तो इसका नाम हुआ जालिका शिरा विन्यास। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जालीनुमा संरचना है ही नहीं। यहाँ पर क्या है, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, समांतर हैं, पैरेलल हैं। तो इसका नाम क्या हुआ भाई, कहाँ लिखे, चलो यहीं लिख देते हैं। तो इसका नाम क्या हुआ भाई, यहाँ पर ये समांतर शिरा विन्यास। ठीक है, समांतर यानी कि पैरेलल, ठीक है, समांतर शिरा विन्यास इसका नाम हुआ। यहां तक क्लियर सबको? अब यहाँ पर ये जानना बहुत जरूरी है भाई कि कहाँ पाए जाते हैं। तो यहाँ पर इनके पाने की बात करते हैं तो ये जो जाली का विन्यास होता है ये किसमें मिलता है, ये मिलता है आपको द्वि बीज पत्री पादपों में। ठीक है, ये किसमें मिला, द्विबीजपत्री पादपों में। फिर अगर समांतर की बात करते हैं तो ये किसमें मिलेगा, एक बीज पत्री पादपों में। ठीक है, ये किसमें मिला, द्विबीजपत्री पादपों में, और ये एक बीजपत्री पादपों में। तो द्विबीजपत्री का हम किसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, हम चने का एग्जाम्पल ले सकते हैं। ठीक है, चना। और अगर एक बीजपत्री की बात करें तो केले के पत्ते आप सभी ने देखे होंगे, ठीक है, उसमें इस तरीके की होती है मौजूद। तो इसका एग्जाम्पल हम क्या लिख सकते हैं, केला। ठीक है, केले के पत्ते। ठीक है ना, हाँ, केले के पत्ते लिख देती हूँ, कभी आप केले को सोचो फिर बोलोगे मैम ने तो केला पढ़ाया था।
केले के पत्ते, ठीक है। क्लियर यहाँ तक सबको? अब मुझे नहीं लगता यहाँ पे किसी को कोई डाउट होना चाहिए, क्योंकि बहुत इजी सी क्लास है, बहुत इजी सा सेशन है। फटाफट से आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। और कमेंट्स में जरूर बताना कि ये आपको समझ में आया है या कहीं दिक्कत हुई है, ठीक। मुझे लगता नहीं आना चाहिए, अब आपको ये याद हो जाना चाहिए बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, चलो भाई पत्ती की संरचना के बारे में जो भी हमने अभी तक पढ़ा है वो क्या है। तो भाई पत्ती क्या है, पर्णाधार की सहायता से तने से जुड़ी रहती है, जो हमको मालूम है, ठीक। इसके आधार पर दो पार्श्व चोटी पत्तियां निकल सकती हैं, जिन्हें हम वाह जिन्हें जिन्हें अनुपर्ण कहते हैं। अनुपर्ण को हमने क्या बोला था? अनुपर्ण को हमने बोला था क्या? स्टिप्यूल, ठीक है, जिसको क्या बोला हमने? स्टिप्यूल बोला। एक बीज पत्री में पर्णधार चादर की तरह फैलकर तने को पूरा अथवा आंशिक रूप से ढक लेता है और कुछ लेग्यूम तथा कुछ अन्य पौधों में पर्णधार फूल बन जाता है, ठीक है। ऐसे पर्णधार को पर्णवृंत कहते हैं, ठीक है। क्या बोला हमने? पर्णवृंत बोला, यानी कि पिटियोल बोला, पिटियोल, ठीक है। पर्णवृंत क्या होता है? पिटियोल होता है, लेकिन हमने यहाँ पे क्या बोला? पर्णवृंत तल्प बोला, पर्णवृंत तल्प यानी कि पुल्विनस, ठीक है, पुल्विनस, ठीक। चलो अब पर्णवृंत पत्ती को इस तरह से सजाता है जिससे कि इसे अधिकतम सूर्य का प्रकाश मिल सके, ठीक है, अधिकतर सूर्य का प्रकाश मिल सके, जिससे कि वो अपना खाना भी बना सके, उसको हवा भी मिल सके, सारे काम हो सके, ठीक। लंबा पतला लचीला पर्णवृंत स्तरिका को हवा में हिलता रहता है, हिलाता रहता है, ठीक है, ताकि ताजी हवा पत्ती को मिलती रहे। ओके, स्तरिका पत्ती को हरा तथा फैला हुआ भाग, पत्ती का हरा तथा फैला हुआ भाग है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। ये जो हरा हरा पोर्शन होता है, ये पूरा जो भाग है हरा भाग, ये क्या है? इस तरीका है, ठीक है, जिससे शिराएं तथा शिरिकाएं होती हैं, जिसमें इसी में तो ये शिराएं हैं, है ना, और इसमें शिरिकाएं भी इसी में ही होती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बीच में एक सुस्पष्ट शिरा होती है जिसे मध्य शिरा कहते हैं। कौन सी है मध्य शिरा? ये वाली है मध्य शिरा। ये जो, अरे <laughs> तो रुक नहीं रहा है, ये जो पतली वाली लाइन है, ओहो ये जो पतली वाली लाइन है, ठीक है, ये क्या है? मध्य शिरा, यानी कि मिड रिब बोलते हैं इसको। शिराएं पत्ती को मजबूती प्रदान करती हैं। ये जो शिराएं हैं ये क्या करती हैं? एक पत्ती को हेल्प करती हैं, मजबूती प्रदान करती हैं, स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। पानी, खनिज तथा भोजन के स्थानांतरण के लिए नलिकाओं की तरह काम करती हैं। देखो अब हमको मालूम है कि भाई एक जो स्टेम होती है उसमें क्या होता है, जाइलम फ्लोएम दोनों होता है। अगर हम स्टेम की बात करते हैं तो इसमें जाइलम भी होता है और फ्लोएम भी होता है, ये दोनों चीजें होती हैं, ठीक है। अब कैसे होता है, तना यहाँ लगा हुआ होता है इसके, इस तरीके से स्टेम होती है। अब जब स्टेम में है तो इसका मतलब इसमें भी होगा, है ना, इसमें भी होगा, इसमें होगा तो मतलब कैसे जाएगा खाना इसके अंदर, इसके अंदर कैसे जाएगा, मतलब जो पर्णवृंत है उसमें भी होगा, है ना, पर्णवृंत में भी होगा, तने में होगा तो जाइलम और फ्लोएम। तो खाना कैसे जाएगा भाई, खाना यहाँ पर ये जो लाइंस हैं इनमें क्या होगा, वर्गीकृत हो जाएगा, ठीक है, डिवाइड हो जाएगा। खाना यहाँ पर्णवृंत से आता रहेगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर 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 इधर, मतलब इस तरीके से क्या है, डिवाइड हो रहा है और सब में क्या करेगा, पहुंच जाएगा। क्लियर यहाँ तक है ना। चलो, विभिन्न पौधों में स्त्रिका की आकृति उसके सिरे, चोटी, सतह तथा कटाव में विभिन्नता होती है। ये जितनी भी स्त्रिका होती है क्या होती है, सब में अलग अलग होती है। ओके, चलो, ओके, शिरा विन्यास यानी कि विनेशन, ठीक है। चलो शिरा विन्यास के बारे में अगर हम बात करते हैं तो जो ऑलरेडी हम यहाँ पे कर चुके हैं, ये रही शिरा विन्यास के बारे में, ठीक है, कि भाई शिरा विन्यास के बारे में मैं यहाँ पे ऑलरेडी आप सबको बता चुकी हूँ, एक पत्ती की संरचना में ही बता चुकी हूँ, ठीक है। तो इसी को वहां से, इसी को वहां यहाँ पे दोबारा समझाने की जरूरत है या नहीं है? हम्म, कि ये जो शिरा विन्यास है, ठीक है, यानी कि विनेशन है, मैं इसी पत्ती की संरचना में आपको समझा चुकी हूँ, ठीक है, कि हमने क्या बोला। चलो फिर से देख लेते हैं एक बार, मैं फिर से बता देती हूँ। हमने क्या बोला कि ये अगर पत्ती है, ठीक है, ये एक पत्ती है, ये दो पत्ती है, ठीक। अब एक पत्ती में मैंने क्या बोला कि इस तरीके से संरचनाएं मौजूद हैं ऐसे करके, ठीक है, ये तो दोनों में ही मौजूद है, ठीक है, ये क्या है, दोनों में ही फिर से वैसा ही हो गया है। चलो फिर से ठीक से बना देती हूँ, कोई बात नहीं, कि भाई ये लो, उफ, एक पत्ती ये रही, एक पत्ती ये रही। मैंने संरचना में ही आपको शिरा विन्यास यानी कि विनेशन को समझा दिया है। ये देखो यहाँ मैंने पत्ती की संरचना थी ना, ठीक है, यहीं पे मैंने वो शिरा विन्यास भी समझा दिया आपको कि, कि यहाँ पे इस तरीके से होती है। हम्म, कोई बात नहीं, चलो फिर से बता देती हूँ एक बार। तो हमने क्या बोला कि भाई ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ मौजूद है, ठीक है, ये वाला इसमें भी है, ठीक है ना, इसमें भी है। फिर यहाँ पे मैंने क्या बोला कि भाई इसमें छोटी छोटी सी जालिका भी मौजूद होती है, ठीक है, छोटी छोटी सी क्या है, जाली भी मौजूद है, ठीक, लेकिन ये जाली उसमें नहीं है, ठीक है, ये जाली उसमें नहीं है। अब यहाँ पे शिरा प्लस शिरिकाएं दोनों मौजूद है यहाँ पे, ठीक है, शिरा प्लस शिरिकाएं दोनों मौजूद है। यहाँ पर क्या है, मैंने बताया था कि शिरा मौजूद है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या बोला था भाई, शिरा और जो शिरिकाएं होती हैं इनका जो लगने का क्या होता है, क्रम होता है, इस क्रम का जो विन्यास होता है, ठीक है, इस क्रम के विन्यास को हम क्या बोलते हैं, शिरा विन्यास बोलते हैं, शिरा विन्यास, ठीक है। इस क्रम को क्या बोला हमने, शिरा विन्यास बोला। चलो ठीक है, हमने ये भी बात कर ली थी। फिर हमने बोला कि भाई इसके ऊपर ये छोटी छोटी सी जो है ना, ये क्या है, जाली जैसा शेप बना रहे हैं, ये स्ट्रक्चर बना रहे हैं कि कुछ जाली जाली जैसी संरचना है, यही बताया था मैंने, है ना। तो जो जाली जैसी संरचना है इसकी वजह से मैंने क्या बोला था कि इसका नाम क्या है, जालिका शिरा विन्यास है इसका नाम, ठीक है, जालिका शिरा विन्यास। यहाँ पर क्या है, ये समांतर है, इसका मतलब पैरेलल है एक दूसरे के, ठीक है। तो इसका नाम क्या हुआ, समांतर शिरा विन्यास हुआ, यही बात करी थी हमने, ठीक है, ये दोनों चीजें हमने बात कर ली थी। चलो फिर इसके टेक्स्ट को भी देख लेते हैं इस, इस, इस बहाने कि भाई पत्ती पर शिरा तथा शिरिकाओं के विन्यास को हमने शिरा विन्यास बोला, इसका जो लगने का क्रम है उसको हमने शिरा विन्यास बोला। शिरिकाएं इस तरीका पर एक जाल सा बनाती हैं, तब उसे जालिका शिरा विन्यास बोला जाता है। मैंने यही बताया आपको अभी, है ना। ये प्राय द्विबीजपत्री पौधों में मिलता है, मैंने ये भी बताया, जिसका एग्जाम्पल क्या है, चना है। जब शिरिकाएं समांतर होती है, यानी कि एक दूसरे के क्या है, पैरेलल है, तो उसे समांतर शिरा विन्यास कहा जाता है, जैसे कि केले के पत्तों में होता है, ठीक है। यहाँ पे भी देख सकते हो, ये भी एक एग्जाम्पल है। यहाँ जाली जैसी संरचना बन रही है और यहाँ एक दूसरे के पैरेलल है ये, हम्म, जो कि एक बीज पत्री पौधों में होता है। अरे खत्म, क्या बात है, खत्म हो गया है। अब सच्ची अच्छी बताना कि इसको समझने में मजा आया था या नहीं आया। भाई पढ़ाने में मुझे तो बहुत मजा आया, क्योंकि इतनी सारी चीजें पत्तियों के बारे में जानने को जो मिल रही हैं, है ना। नहीं जानोगे तो समझोगे कैसे, नहीं समझोगे तो लिखोगे कैसे, नहीं लिखोगे तो पास कैसे होगे, और पास नहीं होगे तो अगली क्लास में कैसे जाओगे, हम्म, फिर NEET कैसे क्लियर करोगे। तो ये सारी चीजें क्या हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। समझ रहे हो बात को? एक दूसरे से कनेक्टेड है ये सारी चीजें, जिन्हें आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। हम्म, तो फटाफट कमेंट से बताओ कि आप सभी को मजा आ गया ना पढ़ने में। बहुत छोटी छोटी चीजें थी और मुझे उम्मीद है कि इसे पढ़ने में मजा आया होगा, आपको समझ में भी आई होंगी चीजें, है ना। बहुत इजी शब्दों में समझाने की मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है। तो बच्चा लोग चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, ठीक है। और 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 क्या, अगली क्लास में मिलेंगे, अगला टॉपिक लेकर आएंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई कीजिए खूब सारी, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है, इसको लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। और जो बच्चे नए हमारे साथ जुड़े हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। पड़ोस में ही भाई सब्सक्राइब जहाँ लिखा है, पड़ोस में बेल आइकन का बटन दिया है उसको दबा दो, ताकि आपको टाइम टाइम पे नोटिफिकेशन मिलते रहे कि हाँ क्लास आ गई है। और नीचे कमेंट बॉक्स में क्या है, टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लो रे बाबा। ज्वाइन करोगे तभी तो पीडीएफ मिलेगी, रोते रहोगे वरना मैम पीडीएफ मैम पीडीएफ। हाँ चलो फटाफट से जो है टेलीग्राम के लिंक को क्या करो, ज्वाइन करो, ठीक है। चलो फिर बाय बाय।